नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का StudyGlows पर। मैं आप लोगों के सामने लेकर उपस्थित हूं जून के थर्ड वीक का PIB News Analysis, जिसमें हम लोग 15 जून से लेकर 21 जून तक जो भी इंपॉर्टेंट खबरें थी उनको हम लोग कवर करने वाले हैं। इससे पहले मैंने दो सेशन कंप्लीट किए हैं, आप लोग उनको जरूर देखिएगा। काफी इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए पीआईबी। जो भी स्टूडेंट मेंस का एग्जाम देने वाले हैं उनको राइटिंग स्किल्स के अंदर यदि इंप्रूवमेंट करना है तो उनके लिए पीआईबी बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग सेशन की। इस बार का सेशन जो है वो थोड़ा लेट आया है, मतलब लगभग मान के चलिए कि 10 दिन जो है वो इसमें थोड़ा सा एक्सटेंड हुआ है, लेकिन आगे जो है सेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो हम लोग शुरुआत करते हैं 15 से 21 जून के PIB News Analysis को। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं दीपक इंदौरा 021। इसके साथ में ही दीपक इंदौरा ऑफिशियल टेलीग्राम पर मुझे आप लोग ज्वाइन भी कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग पहली हेडलाइन के साथ में। पहली हेडलाइन क्या है? आप लोग को पता है कि हर 10 साल के अंदर सेंसस जो है वो निकाला जाता है इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, लेकिन जब पेंडेमिक आया तो पेंडेमिक के दौरान ये सारे घटनाक्रम जो है वो नहीं हो पाए और सेंसस जो था वो थोड़ा डिले हुआ। इसीलिए सेंसस अब जारी किया जाएगा 2023 और 24 के अंदर। तो ये ईयर जो है वो डिसाइड किया गया है। लेकिन हम लोग ये जानेंगे कि सेंसस जो अभी यहां पर सस्पेंड किया गया है उसको आगे एक्सटेंड किया गया है, तो वो किस तरीके से किया गया है, क्यों ये जो है वो सस्पेंड किया गया है आगे आने वाले 2-3 साल के लिए, और किस तरीके से सेंसस को तैयार किया जाता है वो हम लोग यहां पर जानेंगे। तो हमारी हेडलाइन क्या है? Deadline for freezing administrative boundaries extended, no census this year. तो 2021 के अंदर सेंसस जारी नहीं होगा, जो कि हर 10 साल के अंदर होता है। अब जो है 2023-24 के अंदर होगा। एडमिनिस्ट्रेटिव बाउंड्रीज क्या होती हैं वो हम लोग इस सेशन के अंदर जानने वाले हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। क्या क्या हम लोग इस लेक्चर में देखने वाले हैं। सबसे पहले देखेंगे कि अभी इसकी बात क्यों की जा रही है, कॉन्टेक्स्ट क्या है इसका। उसके बारे में देखेंगे कि इस बार इसको क्यों जो है वो पोस्टपोन्ड किया गया है, तो सेंसस जो है वो क्यों पोस्टपोन्ड हुआ है, क्या इसके पीछे रीजंस हैं, इंडिया में सेंसस कैसे कंडक्ट करवाया जाता है, क्या इसका सिग्निफिकेंस है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि भारत के अंदर योजनाएं काफी सारी बनती हैं। जब भी सरकार बदलती है तो योजनाएं बदल जाती हैं, लेकिन योजनाएं कब बनेंगी, कैसे बनेंगी, किसके अनुसार बनेंगी, ये सारा डिपेंड जो है वो करता है सेंसस के ऊपर, क्योंकि एक प्लानिंग जो है वो बहुत बेहतरीन होनी चाहिए गवर्नमेंट के द्वारा, और वो प्लानिंग पूरी डिपेंड करती है सेंसस के ऊपर। इसके बाद में हम लोग देखेंगे कि सिक्सटीन सोलहवीं जो जनगणना है ये अभी रिसेंटली पोस्टपोन्ड हुई है, लेकिन पंद्रहवीं जनगणना कौन सी थी? 2011 की थी। क्या उस समय हमारे पास में कोई महत्वपूर्ण आंकड़ा है जो हम लोग पंद्रहवीं जनगणना से देख सकते हैं? और ये जो सोलहवीं जनगणना है अब ये कब होने जा रही है?
इसके बाद में हम लोग ये देखेंगे कि एनपीआर जो कि काफी सुर्खियों में भी था 2019 के अंदर और सेंसस के अंदर क्या डिफरेंस होता है। फिर यूजुअली रेजिडेंट जो है वो कौन है, उसको हम लोग कैसे काउंट करेंगे जनगणना के अंदर, और इसका एनपीआर जो है, एनपीआर का क्रिटिसिज्म किस तरीके से किया गया था और अब जो है लोगों को क्या समझ में आ चुका है कि डिफरेंस क्या है एनपीआर और सेंसस के अंदर। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग कॉन्टेक्स्ट के साथ में। ये तो आप लोग को पता ही होगा कि 2021 के अंदर जनगणना होने जा रही थी, अब उसको बढ़ाकर आगे 2023-24 कर दिया गया है। तो ये तो है हमारा कॉन्टेक्स्ट का पॉइंट। तो यहाँ पर आप लोग ईयर जरूर याद रखिएगा, क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोगों को याद रखना है कि ये अब कब होने जा रही है। तो यहाँ पर दो साल का एक्सटेंड जो है वो किया गया है, क्योंकि जब भी एग्जाम के अंदर स्टेटमेंट आएगा तो उसमें केवल इतना ही लिखा रहेगा कि इसको दो साल के लिए आगे एक्सटेंड कर दिया गया है। इसके बाद में पोस्टपोन्ड क्यों हुई है, तो सबसे पहले तो आप लोग ये ध्यान रखिए कि पेंडेमिक का जो टाइम पीरियड था उसमें एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में, या फिर पूरे इंडिया के अंदर जो भी मोशन था, जो भी गतिविधियां थी, वो सारा का सारा रुक गया था और इसी के कारण जो है इसको आगे पोस्टपोन किया गया। अब भारत के अंदर जो रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया होते हैं, जिनके ऊपर जनगणना करने का पूरा जो है वो दायित्व होता है, पूरी रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है, उनको ये अधिकार होता है कि वो जितने भी विलेजेस हैं, जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जितने भी टाउन्स हैं या जितने भी यूनिट्स हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स, उनको वो क्या करे, अच्छे से उनका सीमांकन करे और ये डिसाइड करे कि किस एरिया के अंदर कितने लोग रहते हैं। तो उनके ऊपर ये जिम्मेदारी रहती है। तो रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया जो है, इनके ऊपर ये पूरा दायित्व रहता है। इसके साथ में ही कौन से एरिया का कौन सा पुलिस स्टेशन लगता है, तो ये डिसाइड होता है इसी जनसंख्या के आधार पर। आप लोगों को पता होगा कि जब पश्चिम बंगाल का एक छोटी सी जगह थी, उस जगह का नाम मैं थोड़ा स्लिप कर रहा हूं, जब भी पार्टीशन हुआ था, यानी कि 1971 के अंदर जब हमने बांग्लादेश को आजाद कराया था, तो बेसिकली एक पुलिस स्टेशन को लेकर ही काफी डिस्प्यूट रहा था कि वो जो स्टेशन है वो किस तरफ रहेगा, वो बांग्लादेश में रहेगा या फिर पश्चिम बंगाल के अंदर रहेगा। तो कुछ ऐसे डिस्प्यूट जो हैं वो कई बार देखे जाते हैं बिटवीन टू स्टेट्स या टू कंट्रीज। तो उनसे निपटारा करने के लिए ही रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया जो है वो इस चीज का क्या करते हैं, डिसाइड करते हैं। चलिए अब देख लेते हैं हम लोग कि अब देखिए कि रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया जो है वो प्रशासनिक सीमाओं को फ्रीज कर देते हैं ताकि जनगणना का कार्य शुरू हो सके। देखिए वो क्या करते हैं, डीमार्किंग करते हैं कि कौन से एरिया जो है वो किस क्षेत्र के अंदर आता है। जैसे हम लोग कहें कि हम लोग यदि मान लीजिए कि इंडिया के किसी स्टेट में रहते हैं, यूपी में रहते हैं, एमपी में रहते हैं और एमपी के अंदर भी किसी डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं और डिस्ट्रिक्ट में भी किसी विलेज या फिर सिटी के अंदर रहते हैं, तो हमारी सिटी की एक मार्किंग होती है कि जैसे ही हम इस सिटी के बाहर निकलेंगे तो नेक्स्ट सिटी जो है वो शुरू हो जाएगी। वैसे ही डीमार्किंग जो है वो की जाती है आरजीआई के द्वारा। तो जितनी भी एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स हैं, इनको क्या कर दिया जाता है, फिक्स कर दिया जाता है कि इस क्षेत्र के अंदर जो लोग रहते हैं उनकी संख्या कुछ इस प्रकार से होगी और उसके बाद में सेंसस जो है वो रिकॉर्ड करना शुरू किया जाता है। जितने भी लोग हैं उनकी गणनाएँ की जाती है। लेकिन इस बार क्या हुआ कि जो जनगणना शुरू होनी थी 2021 में, उससे पहले ही क्या होता है कि जितनी भी एडमिनिस्ट्रेटिव बाउंड्रीज हैं उनको फ्रीज किया जाता है। लेकिन वो फ्रीज करने की जो लिमिट है उसको बढ़ाकर 31 दिसंबर 2022 कर दिया। अगर मान लीजिए कि 2021 में जनगणना होती तो फिर 2020 दिसंबर 2020 तक ही क्या किया जाता है कि एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट जो है, बाउंड्री जो है, इनकी बाउंड्रीज को फिक्स किया जाता, फ्रीज किया जाता। लेकिन ये समय सीमा जो है वो आगे दो साल बढ़ी और 31 दिसंबर 2022 तक ये जो है एडमिनिस्ट्रेटिव बाउंड्रीज को क्या किया गया, फ्रीज किया गया। तो अमूमन जो है अब आगे ही एक्सटेंड हो चुकी है जनगणना, सेंसस जो है वो आगे एक्सटेंड हो चुका है। इसके बाद में अब जो है ये संभावना नहीं है कि 2021 की जनगणना करवाई जाए। अब जो है वो कब करवाई जाएगी, 2023-24 के अंदर करवाई जाएगी, क्योंकि ये जो फ्रीज करने की लिमिट है वो ऑटोमेटिक जो है वो क्या हो चुकी है, आगे बढ़ चुकी है। आई थिंक आप लोग को समझ में आ रहा होगा। सेंसस इन इंडिया की हम लोग बात करें, देखिए सेंसस जरूरी क्यों है, कैसे इसको काउंट किया जाता है, क्या-क्या इसमें शामिल होता है। तो सबसे पहले हम लोग देखें कि किसी भी देश में या किसी देश के एक हिस्से में रहने वाले लोगों की जब काउंटिंग की जाती है तो ये देखा जाता है कि उनका शिक्षा का स्तर क्या है, उनकी आर्थिक स्थिति क्या है, उनका सोशल वेलफेयर कैसा है। तो ये सभी आंकड़े इकट्ठे इकट्ठे करके उस सेंसस के अंदर लिखे जाते हैं। क्या उनका एज ग्रुप है, एक फैमिली के अंदर कितने लोग रहते हैं, न्यूक्लियर फैमिलीज हमारे इंडिया के अंदर ज्यादा है या फिर लार्ज फैमिलीज हैं। तो ये सारा डेमोग्राफी जो है वो सेंसस के अंदर देखा जाता है। तो ये सब डेफिनेशन के अंदर काउंट होता है सेंसस की। अब अगर हम लोग देखें तो सबसे पहला जो नॉन सिंक्रोनस सेंसस जो काउंट किया था वो 1872 के अंदर किया गया था जनरल लॉर्ड मेयो के द्वारा। तो ये फैक्चुअल जो एग्जाम देने वाले स्टूडेंट हैं वो इसको जरूर याद रखिएगा। इसके बाद में फर्स्ट सिंक्रोनस मतलब हम लोग कहें कि आधिकारिक तौर पर जो पहली जनगणना हुई थी वो 1881 के अंदर हुई थी। और इस समय आप लोगों को पता है लॉर्ड लीटन या हम लोग कह सकते हैं कि डब्ल्यू सी प्लॉडेन जो थे वो इस समय जनगणना आयुक्त थे। तो गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड लीटन थे। जनगणना आयुक्त जो थे वो डब्ल्यू सी प्लॉडेन थे। इसके बाद में जैसे ही 1947 में भारत को आजादी मिली उसके बाद से हर 10 साल के अंदर जनगणना जो है सेंसस वो किया जाने लगा और इसके लिए रेस्पॉन्सिबल आरजीआई को ठहराया गया। ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखना, फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है। इसके साथ में यदि हम लोग बात करें तो एक आर्टिकल है, आर्टिकल टू फोर्टी सिक्स। आर्टिकल 246 क्या कहता है कि ये जो जनगणना है ये एक जो है संघीय सूची का विषय है। संघीय सूची मतलब यूनियन लिस्ट का जो है वो इसका विषय है। अच्छा, यूनियन लिस्ट के अंदर क्या होता है वो आप लोग देखिए।
आप लोग इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज मत हो जाइएगा कि कॉन्करेंट लिस्ट, यूनियन लिस्ट, इसके अंदर थोड़ा सा आप लोग क्लेरिफाई रखना। जैसे संघ सूची का विषय है, यूनियन सब्जेक्ट है, तो इसमें सेंटर के पास में ये पावर है कि यदि मान लीजिए कोई भी इसमें चेंजेस करने हैं, जनसंख्या के आंकड़े जो हैं इसको लेने के अंदर कोई भी नियमों में बदलाव करना है, तो सेंटर के पास में ये पावर होती है कि वो इसमें चेंजेस कर सकते हैं। 1951 से हम लोगों ने लगातार जो है हर 10 वर्ष में ये जनगणना की है, लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है 2021 में कि ये पोस्टपोन्ड की गई है और पोस्टपोन्ड हुई है पेंडेमिक के कारण। ये इसका पहला जो है वो रीजन है। दूसरा रीजन मैंने आप लोग को बताया ही था कि जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स हैं इनकी बाउंड्रीज को फ्रीज करने की जो लिमिट थी वो दिसंबर 2022 तक बढ़ा दी गई थी। तो दो साल एक्शन होने के बाद ऑटोमेटिक जो है वो अब 2023 में होने जा रही है। इसके लिए कौन सा अधिनियम काम करता है? तो जनगणना अधिनियम जो है 1948, सेंसस एक्ट 1948 जो है, इसके तहत पूरे देश में जनगणना आयोजित की जाती है। आप लोगों ने सेवन शेड्यूल जो है उसको जरूर पढ़ा होगा। उस शेड्यूल के अंदर तीन प्रकार के लिस्ट जो है वो दी हुई है। कौन कौन सी है? यूनियन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है और कॉन्करेंट लिस्ट है। तो कॉन्करेंट जो लिस्ट होती है इसमें सेंटर और स्टेट्स मिलकर लॉज जो है उसको इंप्लीमेंट करते हैं। ठीक है, यदि मान लीजिए कोई भी डिस्प्यूट होता है तो सेंटर के पास में ये पावर चली जाती है कि उसके द्वारा बनाए गए लॉज जो है वही क्या होते हैं, अप्लाई होते हैं। तो आप लोग इसमें जरूर याद रखिएगा कि आर्टिकल नंबर 246 जिसमें यूनियन लिस्ट के अंदर सेंसस को इंक्लूड किया गया है, सातवीं अनुसूची सेवंथ शेड्यूल और उसके अंदर जो आ, हम लोग कह सकते हैं कि प्रविष्टि है, हम लोग कहते हैं उसको सीरियल नंबर जो है 69, उसके अंदर जनगणना को और इसके लिए एक्ट जो है सेंसस एक्ट 1948, इसमें ईयर आप लोग जरूर याद रखना क्योंकि स्टेटमेंट के अंदर UPSC जो है वो आपको थोड़ा सा इधर उधर घुमा सकती है। चलिए, तो अगर अगर आप लोग पीसीएस का एग्जाम देने वाले स्टूडेंट हैं तो वहां भी स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन जरूर आते हैं। आप लोगों ने देखे ही होंगे यूपी पीसीएस, एमपी पीसीएस, अभी वेस्ट बंगाल के पेपर हुए हैं उनमें भी ये क्वेश्चंस थे। इसके बाद में देखिए कि जो सेंसस होते हैं इंडिया के अंदर उनको काफी ज्यादा सीक्रेट रखा जाता है। जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि जब भी कोई मंत्री, कैबिनेट मिनिस्टर जब भी कोई शपथ लेते हैं तो उस शपथ को गोपनीय शपथ जो है वो कहा जाता है। ठीक उसी प्रकार जो है जनगणना के जो भी आंकड़े होते हैं उनको गोपनीय रखा जाता है और किसी भी कोर्ट के लिए, यानी कि हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट या किसी भी अदर जो जुडिशरी है उसके लिए भी ये अवेलेबल नहीं रहते हैं। इसको एक ही आधार पर अवेलेबल करवाया जा सकता है जब इसको एनपीआर के अंदर रजिस्टर हो जाएगा। जब हर व्यक्ति एनपीआर के अंदर रजिस्टर हो जाएगा उसके बाद में ये आंकड़े जो हैं वो अवेलेबल करवाए जाते हैं। तो इस कानून के अंदर जो भी अधिनियम है उसकी पालना करना जरूरी है। मैंने अभी आप लोगों को बताया 1948 और इसके तहत ये सारा प्रोविज़न जो है वो डिसाइड किया गया है कि इसको गोपनीय जो है वो रखा जाएगा। अब इस सेंसस का क्या सिग्निफिकेंस होता है? क्या ये जो आंकड़े हम लोगों ने इकट्ठे किए हैं, हर घर घर जाकर इकट्ठे किए हैं, कितने लोग रहते हैं, क्या उनका एजुकेशनल स्टेटस है, कितनी जनसंख्या हो चुकी है, किस धर्म की रिलीजन बेसिस भी होते हैं, कास्ट बेसिस जो है उसको रिसेंटली पोस्टपोन किया गया था। पहले तो ये डिसाइड किया गया था कि कास्ट बेसिस जो है उसको भी डिसाइड किया जाएगा, उसको भी काउंट किया जाएगा, लेकिन रिसेंटली उसको पोस्टपोन किया गया। लेकिन ये सारे आंकड़े जो हम लोगों ने इकट्ठे किए हैं उसका क्या उपयोग होगा? देखिए, पहले ही मैंने आप लोगों को बताया है कि सरकार जो योजना बनाएगी, जो भी प्लानिंग करेगी, वो इन्हीं आंकड़ों के आधार पर करेगी ताकि उनका मैनेजमेंट जो है वो बिगड़े ना। क्योंकि सरकार जब योजना बनाती है, जैसे मान लीजिए कि प्रधानमंत्री जनधन योजना है, कितने खाते खोले जाएँगे, ये पहले से ही कैलकुलेट जो है वो कर लिया जाता है कि लगभग इतने खाते खुलेंगे। जैसे प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि है, उसके आधार पर यह डिसाइड हो जाता है कि भारत के अंदर कितने किसान हैं, कितनी जो है सब्सिडी जो है सरकार के उस बजट से जाएगी, तो पूरा कैलकुलेट करके ही जो है उस योजना को लागू किया जाता है, इंप्लीमेंट किया जाता है। लेकिन वो सारे आंकड़े आते कहाँ से हैं? तो ये सारे आंकड़े जो हैं वो सेंसस के ही होते हैं, इसलिए ये बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंस अपने आप के अंदर रखता है। सभी जानकारियाँ इकट्ठी करके इसका क्या किया जाता है, एनालिसिस किया जाता है। और इसका क्या है, सीमांकन होता है। अब सीमांकन मैंने कि डिमार्केशन कैसे होता है, तो डिमार्केशन करने के बाद यानी कि आरजीआई जो है वो डिमार्केशन करते हैं, उसके बाद में जो भी इलेक्शंस होते हैं, जैसे पार्लियामेंट के हुए, इसके साथ में लेजिस्लेटिव असेंबलीज के हुए, यानी कि स्टेट के अंदर हुए, यूनियन टेरिटरीज के हुए, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के हुए, तो उस समय उस समय कितने एमएलए जो हैं वो रहेंगे, कितने एमपीज किस एरिया में रहेंगे, ये डिसाइड कैसे होता है? ये केवल और केवल सेंसस के आधार पर, जनसंख्या के आधार पर ही जो है वो सीटों का निर्धारण किया जाता है। तो ये पॉइंट आपको क्लियर हो जाना चाहिए। दूसरा देखिए, व्यवसाय के लिए बेहतर पहुँच। जैसे मान लीजिए कि हम लोग बात करें कि बेटर एक्सेस टू बिजनेसेस, जितने भी व्यवसायिक घराने हैं उनके व्यवसाय को आगे बढ़ाने के लिए जनगणना के आंकड़े बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि ये पूरा और पूरा खेल जो है वो डिमांड और सप्लाई का रहता है। और मान लीजिए कोई भी व्यवसाय है तो उसको मजबूत और उसको योजनागत तरीके से करने के लिए ही सेंसस के आंकड़े जो हैं वो उस व्यवसाय के अंदर जरूरी होते हैं। अनुदान की यदि हम लोग बात करें, जैसे ग्रांट जो होते हैं, तो वित्त आयोग जो है, फाइनेंस कमीशन, वो प्रोवाइड करता है ग्रांट्स को, लेकिन किस आधार पर? सेंसस के जो डेटा है उसके आधार पर ही ग्रांट जो है वो राज्य को उपलब्ध होते हैं। राज्य जो है वो कई बार डिमांड करते हैं कि हमें ये सब्सिडी चाहिए, हमें ये ग्रांट चाहिए, तो ये किस आधार पर होंगे? उस राज्य की जनसंख्या के आधार पर होंगे। तो आई होप आप लोग ये समझ चुके होंगे कि इस बार जो है सेंसस को क्यों पोस्टपोन्ड किया गया है और सेंसस को कैसे कैलकुलेट किया जाता है, क्या इसका सिग्निफिकेंस है, ये बहुत महत्वपूर्ण है।
15 जो सेंसस है, इसकी हम लोग बात करें कि 2011 के अंदर हुआ था, उसका एक बहुत ही महत्वपूर्ण आंकड़ा है। और आंकड़ा ये है कि उत्तराखंड है, उत्तर प्रदेश है, बिहार है, झारखंड है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़, राजस्थान, उड़ीसा के मामले में पहली बार जो है वो जनसंख्या के महत्वपूर्ण जो आंकड़े थे उसके अंदर गिरावट जो थी वो दर्ज की गई थी। ये 2011 की बात है। और अब जो है 2023-24 के अंदर कौन सा होने जा रहा है? सोलहवीं जनगणना जो है वो इस बार होने जा रही है, तो ये आप लोग जरूर याद रखना। अब हम लोग बात कर लेते हैं एनपीआर की, नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर। अब मान लीजिए कि किसी व्यक्ति ने जन्म तो ले लिया है भारत की भूमि पर, लेकिन जो जनसंख्या बढ़ चुकी है, जो लोग यहाँ पर जन्म ले चुके हैं, उनको रजिस्टर करना जरूरी है, क्योंकि एक डेटाबेस तो तैयार होगा ना, उस उनका आइडेंटिफिकेशन भी तैयार करना जरूरी है। इसीलिए हम लोग ये कहें कि उनका डेटाबेस तैयार करने के लिए उनको रजिस्टर करेंगे तो रजिस्ट्रेशन होगा कहाँ पर? नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर एनपीआर के अंदर वो क्या होगा, वो डेटाबेस पूरा का पूरा तैयार होगा। और ये करवाना अनिवार्य होता है। ये मान के चलिए कि यदि इसमें रजिस्टर नहीं हुए हैं तो आप लोग ये मान के चलना कि भारत के नागरिक कहलाने के लिए भी आपको सबूत जो है वो देने पड़ेंगे। जैसे अब आप लोग कहेंगे कि सर हम तो रजिस्टर हैं कि नहीं, कैसे पता करें? तो आपके पास में वोटर आईडी जो कार्ड है वही आपका क्या है, रजिस्ट्रेशन है। आधार कार्ड है वो आपका रजिस्ट्रेशन है। तो इसका मतलब है कि आप लोग जनगणना के अंदर काउंट हो गए हैं तभी तो आपकी वोटर आईडी कार्ड जो है वो बनी है। इसीलिए तो जनगणना सेंसस एक्ट जो है 1948, उसका एक सेक्शन है 15, उसके अनुसार जितनी भी व्यक्तिगत जो सूचनाएँ हैं इनको एनपीआर के तहत पूरी तरीके से गोपनीय जो है वो रखा जाता है और सारा डेटा जो है वो एक साथ कलेक्ट किया जाता है। आई थिंक आप लोग एनपीआर को समझ चुके होंगे, ठीक है। जैसे आप लोगों को पता है कि असम के अंदर काफी ज्यादा विद्रोह जो है एनपीआर को लेकर हुआ था, लेकिन वो सब का सब जो था वो मिसकंसेप्शन था, मिसअंडरस्टैंडिंग उसको कह सकते हैं। बेसिकली ये बहुत जरूरी चीज है एनपीआर। अब हु इज यूजुअल रेजिडेंट, गृह मंत्रालय होम मिनिस्ट्री के अनुसार देश का सामान्य निवासी जो उसको निम्नलिखित रूप से हम लोग परिभाषित कर सकते हैं, वह व्यक्ति जो कम से कम पिछले छह महीने से किसी स्थानीय क्षेत्र में रहता है अथवा अगले छह महीने या उससे अधिक समय के लिए किसी विशेष स्थान पर रहने का इरादा रखता है, तो उसको उस स्टेट का क्या मान लिया जाता है, उसको उस स्टेट का नागरिक या हम लोग कहें कि उसका निवासी मान लिया जाता है, और हम लोग कहेंगे कि उसको एनपीआर के अंदर रजिस्टर भी करवा लिया जाता है। नागरिकता एक अलग चीज है, सिटीजनशिप जो है वो तो अलग चीज है। जैसे हम लोग बात करते हैं आर्टिकल नंबर फाइव टू इलेवन, उसमें सात साल तक यदि कोई भारत में रहता है तो उसको इंडियन की जो है सिटीजनशिप मिलती है। लेकिन रेजिडेंट की यदि हम लोग बात करें तो कोई व्यक्ति छह महीने किसी स्थान पर रहता है तो उसको उसका रेजिडेंट जो है वो मान लिया जाता है, वोटर आईडी कार्ड वगैरह उसके लिए जारी कर दिया जाता है। चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट अग्निपथ स्कीम की आगे हम लोग बात करने वाले हैं। तो आई थिंक इससे पहले वाला जो है वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ चुका होगा।
अग्निपथ स्कीम। अग्निपथ बहुत ज़्यादा बवाल हुआ। बिहार से ये बवाल जो है वो शुरू हुआ, पूरे देश के अंदर फैला। जानते हम लोग अग्निपथ स्कीम के बारे में, क्या इसका रिक्रूटमेंट प्रोसेस है, इसको लेकर युवाओं के अंदर, यूथ के अंदर क्या बवाल जो है वो क्रिएट हुआ। हो सकता है मिसअंडरस्टैंडिंग हो या फिर हो सकता है कि युवाओं की जो मांग है वो बिल्कुल सही हो। जानते हैं हम लोग इस लेक्चर के अंदर। चलिए बढ़ते हैं अग्निपथ स्कीम की ओर। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि अग्निपथ स्कीम जो है वो रिसेंटली सुर्खियों में क्यों रही है, क्या है अग्निपथ स्कीम, क्या इसका फॉर्मेट है अग्निपथ स्कीम का, रिक्रूटमेंट प्रोसेस जो है वो क्या है, सैलरी और बेनिफिट जो है वो अग्निपथ स्कीम्स के क्या है। इसके साथ में बेनिफिट तो हम लोग देखेंगे ही, इसके साथ में इससे जो भी कंसर्न है रिगार्डिंग टू दिस स्कीम वो भी हम लोग इसमें देखने वाले हैं। और अगर मान लीजिए कि किसी दूसरी कंट्रीज के अंदर, जैसे हम लोग बात करेंगे यहाँ पर दूसरी कंट्रीज की, जापान की हम लोग बात करेंगे, इसराइल की हम लोग बात करेंगे, वहाँ पर इससे सिमिलर जो है वो कौन-कौन सी स्कीम चल रही है, तो अग्निपथ स्कीम को बहुत अच्छे से हम लोग देखने वाले हैं। क्या कॉन्टेस्ट है? तीन सेवाएँ हमारे पास में, कौन-कौन सी है? थल सेना, वायु सेना और नौसेना, ये तीन सेनाएँ हैं। इसके अंदर युवाओं जो है, यूथ, उनकी भर्ती की जाएगी तीन सर्विसेज के अंदर। तो ये अभी क्या हुआ, एक नोटिफिकेशन सरकार के द्वारा जारी किया गया। अभी अग्निपथ स्कीम क्या है, इसके तहत पैंतालीस हजार से पचास हजार सैनिक जो हैं, जिनको अग्निवीर नाम दिया गया है, इनकी हर सालाना जो है वो भर्ती की जाएगी और चार वर्ष तक इनको सेवा देने का मौका मिलेगा। एक साल के अंदर दो बार जो है वो रैली का आयोजन होगा। रैली का आयोजन होने के बाद में और फिर पैंतालीस हजार सैनिक जो है वो भर्ती किए जाएँगे, जिनको अग्निवीर नाम दिया गया है। जैसे ही इनके चार साल कंप्लीट होंगे, उसके बाद में 25 प्रतिशत युवा यानी कि अग्निवीर जिन्होंने बेहतर प्रदर्शन किया है, डिसिप्लिन में वो रहे हैं, नियमों का पालन किया है, आगे और भी काम में आ सकते हैं, उनको जो है वो परमानेंट कमीशन दिया जाएगा और अगले पंद्रह वर्ष तक वो अपनी क्या कर सकते हैं, जॉब कर सकते हैं। इसमें साढ़े सत्रह साल से लेकर इक्कीस साल तक के युवाओं को इसमें मौका दिया जाएगा। लेकिन जब युवा आकर्षित हुए, यूथ जो थे वो ज्यादा आकर्ष जो थे क्या हुए, यानी कि हम लोग कह सकते हैं कि उग्र हुए, उस समय सरकार ने एज लिमिट जो है वो उसको एक साल के लिए और बढ़ा दिया, क्योंकि युवाओं की मांग भी जायज थी, गलत नहीं थी। उनकी मांग ये थी कि पिछले तीन चार साल से भर्ती नहीं हुई है, पेंडेमिक का टाइम था, जो एयरफोर्स में एयरमैन की जो वैकेंसी निकली हुई थी उसको भी कंप्लीट नहीं किया, पूरा प्रोसेस आपने ले लिया है तो पहले उसको कंप्लीट कीजिए, उसके बाद में इस स्कीम को लागू कीजिए। तो उनकी मांग भी सही थी, गलत नहीं थी। इसलिए सरकार ने इसको देखते हुए इसकी जो एज लिमिट है उसको एक साल जो है वो बढ़ा दिया है, यानी कि केवल एक साल के लिए ही, इस बार जो अप्लाई करेंगे उनके लिए ही, तो 21 से लेकर 21 से बढ़ाकर 22 साल जो है वो कर दिया है। लेकिन इसमें कोई भी अधिकारी रैंक जो है वो शामिल नहीं होंगे, जो एनडीए सीडीएस के थ्रू जाते हैं वो इसमें शामिल नहीं होंगे, उससे नीचे वाले जो कर्मचारी हैं वो इसमें शामिल होंगे। ये ऑलरेडी मैंने आप लोगों को बता दिया है कि दो साल एक साल के अंदर दो बार जो है रैली का आयोजन होगा। पूरा नोटिफिकेशन जो है वो ऑलरेडी जारी कर दिया गया है। इसमें छह महीने का प्रशिक्षण होगा और साढ़े तीन साल के लिए जो है वो एक पर्टिकुलर प्लेस पर उसकी तैनाती की जाएगी। रेजिमेंट के आधार पर, जैसे आप लोगों ने देखे होंगे, जैसे वर्तमान में रेजिमेंट के आधार पर पूरा रिक्रूटमेंट प्रोसेस होता है, जाट रेजिमेंट है, राजपूताना राइफल्स है, असम राइफल्स है, तो वो जो है इस पृष्ठभूमि से ये क्या होंगे, थोड़ा सा अलग होंगे। ठीक है, सैलरी और बेनिफिट्स की हम लोग बात कर लेते हैं। जैसे चार साल है तो चार साल के लिए अलग अलग सैलरी पैटर्न जो है वो रखा गया है। तीस हजार से लेकर चालीस हजार तक इनका सैलरी पैटर्न रखा गया है। अब इसमें होगा क्या कि तीस परसेंट जो है, जैसे मान लीजिए कि तीस हजार सैलरी आपको मिल रही है, तो इसमें से तीस परसेंट जो है वो कट जाएगा और कट कर सेवा निधि एक योजना है, प्रोग्राम है, उसमें जमा हो जाएगा। और जब आप लोग रिटायर होंगे तो उस समय सारा पैसा इकट्ठा होगा और आपको मिल जाएगा। और जब रिटायर होंगे तो लगभग पौने बारह लाख, ग्यारह लाख इकहत्तर हजार रुपए जो है वो आपको एक साथ मिल जाएंगे। तो तीस परसेंट की कटौती होगी हर साल सैलरी के अंदर। तो तीस हजार से लेकर चालीस हजार तक सैलरी जो है वो वेरी करेगी अगले चार साल के लिए। ठीक है, इसमें से पच्चीस प्रतिशत जो अग्निवीर है उनको आगे चार साल सेवा देने का मौका मिलेगा। और क्या बेनिफिट है, अड़तालीस लाख रुपए का जो है वो इसमें इंश्योरेंस करवाया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अड़तालीस लाख रुपए का जो इंश्योरेंस होता है वो बहुत होता है, है ना। तो अड़तालीस लाख का इंश्योरेंस करवाया गया है। इसके साथ में ही भारत के तेरह लाख से अधिक मजबूत सशस्त्र बलों के लिए वर्तमान औसत आयु प्रोफाइल जो है वो बत्तीस वर्ष है। तो इसमें यह परिकल्पना की गई थी कि चार से पांच साल की जो है वो इसके अंदर कमी आएगी। और टूर ऑफ ड्यूटी का नाम तो आप लोगों ने सुना होगा, टीओडी का। तो टीओडी के तहत ही जो है वो सारी भर्तियां इसके अंदर की जा रही हैं। और क्या बेनिफिट्स हैं, भविष्य के लिए आपको सैनिक जो है, या हम लोग कहें कि सैनिक से कोई व्यक्ति रिटायर भी होगा तो वो समाज के लिए अच्छा काम तो करेगा ही ना। इसीलिए वो जो सैनिक हैं वो एक समाज के लिए एक मिसाल कायम करेगा और सैनिक रहते हुए देश की सेवा तो करेगा ही करेगा। नई टेक्निक से वो रूबरू होगा, उनका प्रशिक्षण लेगा कि कौन-कौन सी टेक्निक जो है वो वर्क कर रही हैं। रोजगार के अवसर जो हैं उसके अंदर बढ़ोतरी होगी, स्किल्स जो हैं वो बढ़ेंगी, वो डेवलप होंगी। तो ये सारी बेनिफिट्स हैं। और हो सकता है कि चार साल के बाद में उनका कार्यकाल जो है वो और भी बढ़ा दिया जाए। तो ये सारे क्या है, इसके बेनिफिट्स हैं। लेकिन इससे रिलेटेड कुछ कंसर्न्स भी थे, है ना, जो युवाओं ने, यूथ ने जो थे वो कंसर्न्स उठाए थे। जैसे वर्तमान लाभ और नौकरी सुरक्षा का अंत। जैसे मान लीजिए कि कोई व्यक्ति जो है चार साल की नौकरी करके वो रिटायर हो रहा है, उसके बाद में पेंशन कैसे मिलेगी उसको, पेंशन तो मिल ही नहीं पाएगी। यहाँ तक कि एमएलए और एमपी जो हैं वो जितने भी टेन्योर के लिए अपने कार्यकाल में एमपी और एमएलए रहे हैं, हर साल के लिए उनको अलग-अलग पेंशन जो है वो दी जाती है। लेकिन यहाँ पर तो एक भी पेंशन का प्रावधान नहीं है। तो ये थोड़ा सा कंसर्न इसके अंदर रहा।
फिर छह महीने के प्रशिक्षण के अंदर ही क्या वो एक अच्छा सैनिक तैयार हो पाएगा, ये भी जो है कंसर्न था कि इसको थोड़ा सा और बढ़ाया जाए। अब मान के देखिए कि क्या वफादारी वफादारी जो है उसमें कमी होगी, क्योंकि वो तो केवल चार साल के लिए रहेगा ना, उसको लगेगा कि मैं तो जा, जा रहा हूं यहाँ से चार साल के बाद में, तो वो अपनी ढीली ढाली सेवा जो है वो हो सकता है देता रहे, ठीक है। तो ये थोड़ा सा कंसर्न जो था वो इसके बारे में था। तो अग्निपथ योजना बहुत अच्छी है, इसमें कुछ त्रुटियां में सुधार करके बहुत अच्छी योजना जो है वो लागू की जा सकती है। चलिए आगे हम लोग बात कर लेते हैं अनएम्प्लॉयमेंट हैज डिक्रीज, और ये कहा है लेबर सर्वे के द्वारा। अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी, व्यक्ति दो तरीके के होते हैं, एक व्यक्ति वो जो कि काम करने की इच्छा रखता है लेकिन काम नहीं मिल पाता, एक व्यक्ति वो जो कि काम करने की इच्छा भी नहीं रखता और काम भी नहीं करता है। दोनों अलग-अलग व्यक्ति हैं। यदि मान लीजिए कि कोई व्यक्ति काम करने की इच्छा रखता है और काम नहीं मिल पाता, उसको ही हम लोग बेरोजगारी कहते हैं, क्योंकि जो काम करने की इच्छा ही नहीं रखता वो तो वैसे ही अनएम्प्लॉयड है, उसको तो हम लोग काउंट ही नहीं करेंगे। तो इच्छा रखने वाले व्यक्ति को यदि काम नहीं मिल पाता वहां पर थोड़ी समस्या होती है, क्योंकि हो सकता है कि उसके पास में स्किल्स हैं, हो सकता है उसके पास में और कोई जो है वो दूसरे पावर्स हैं जिनके थ्रू वो काम कर सकता है, ठीक है। लेकिन लेबर सर्वे ने ये कहा है कि 0.6% जो है वो इसके अंदर कमी दर्ज की गई है। और रिसेंटली आप लोगों ने आंकड़े पढ़े भी होंगे कि हरियाणा जो है वो सबसे ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट के अंदर नंबर वन था, उसके बाद में फिर राजस्थान जो था वो सेकंड नंबर पर आया। चलिए जान लेते हैं क्या कॉन्टेक्स्ट है इसका, सर्वे क्या कहता है और एनएसओ जो है वो किस प्रकार से कलेक्शन लेता है इन डेटास के, फिर रिपोर्ट जो है वो क्या इंडिकेट करती है, इसके साथ में अनएम्प्लॉयमेंट जो है इसको कैसे मेजर किया जाता है। आप लोग इसमें एक बात जरूर ध्यान रखिएगा, स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट आप लोग जरूर ध्यान रखना, यानी कि संरचनात्मक बेरोजगारी क्या होती है, कई बार एग्जाम में जरूर आ चुका है। तो यदि आप लोगों को पता है तो मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। चलिए क्या है, सबसे पहले देखिए कि रिसेंटली एक सर्वे करवाया गया है जिसका नाम है पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे 2020-21 का ये रिलीज किया गया है और ये मिनिस्ट्री के द्वारा किया जाता है, ministry of statistics and programme implementation, ठीक है। इसमें क्या किया गया है, 0.6% की कमी जो है वो दर्ज की गई है कि इसमें इतना डिक्रीज आया है। जो पहले 4.8% था 2019-20 के अंदर, वो अब घटकर कितना हो गया है, 4.2% हो गया है 2020-21 के आंकड़ों के तहत। ये क्यों हुआ है वो भी हम लोग इस लेक्चर के अंदर देखने वाले हैं। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। अनएम्प्लॉयमेंट की रेट कितनी है, यदि हम लोग देखें 2020-21 के आंकड़े तो 4.8% है, ठीक है, जो कि अब कितना हो चुका है, 4.2% हो चुका है। यदि हम लोग ग्रामीण क्षेत्रों को टारगेट करें तो वहां पर बेरोजगारी की दर 3.3% जो है वो दर्ज की गई है और शहरी क्षेत्रों में 6.7%। दोनों का यदि एवरेज हम लोग लेकर चले तो 4.2% जो है वो आपको अनएम्प्लॉयमेंट दिखाई देगी।
रिसेंटली आपको पता है कि जब पेंडेमिक आया था तो पेंडेमिक के दौरान जितना भी रूरल एरियाज है वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट की जो स्थिति है वो बहुत ज्यादा गिर गई थी, क्योंकि सभी लोगों ने गाँवों की ओर पलायन किया, लेकिन गाँवों के अंदर जिस दर से, जिस रेट से लोगों ने पलायन किया उसके अनुसार वहाँ पर जॉब नहीं थी, तो वहाँ पर जनसंख्या का दबाव बढ़ गया और अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो ज्यादा जनरेट हुई। ठीक है, तो ये जो है वो धीरे धीरे बढ़ने लगी, जो आप लोग ग्रामीण बेरोजगारी दर देख रहे हैं। अब ये सर्वे कहता क्या है? ये सर्वे क्या कहता है कि जितने भी श्रम बल भागीदारी जो दर है, मतलब लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन जो रेट है, ठीक है, इसमें काम करने वाले जो प्रतिशत है 2020-21 के दौरान वो 41.6 प्रतिशत था, जो कि 2019-20-21 में 40.1 प्रतिशत था। तो ये जो है वो बढ़ चुका है, मतलब काम करने के लिए जो उपलब्ध हैं, ठीक है, जो काम की तलाश कर रहे हैं, उनकी संख्या में क्या हुई, बढ़ोतरी हुई और उनको काम भी मिला। ठीक है, तो काम करने वाले या काम की तलाश करने वाले या काम के लिए उपलब्ध जो प्रतिशत है वो कितना हो गया, 41.6% जो है वो हो गया है। ठीक है, किसके मुकाबले, 2019-20 के मुकाबले। लेकिन इनको एम्प्लॉयमेंट जनरेट जो है वो पहले के मुकाबले ज्यादा हुई है, इसलिए अनएम्प्लॉयमेंट वो कम हुआ है। ठीक है, और क्या कहता है सर्वे, महिलाओं की यदि भागीदारी पार्टिसिपेशन यदि हम लोग देखें तो महिला जो पहले 22.8 प्रतिशत पे थी, ठीक है, उनकी तुलना में जो है वो कितना हो गया है, 25.1 प्रतिशत जो है वो 2021 के अंदर हो चुका है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण आंकड़े हैं। तो वृद्धि कितनी हुई है, 2.3 परसेंट की। तो ये हमको एग्जाम के अंदर स्टेटमेंट वाइज जो है वो याद रखने हैं कि महिला जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो उसमें गिरावट दर्ज की गई है और पार्टिसिपेशन जो है वो बढ़ गया है। पहले 22.8 प्रतिशत था, अब 25.1 प्रतिशत हो गया है। ठीक है, फिर हम लोग बात करें वर्कर पॉपुलेशन रेशो की, उसके आधार पर यदि देखें तो प्रति हजार लोगों पर कार्य करने वाले लोगों की संख्या जो पिछले वर्ष 38.2 प्रतिशत था वो अब बढ़कर हो गया है उनचालीस पॉइंट आठ प्रतिशत। तो हम लोग कहें कि यदि मान लीजिए कि एक हजार लोग हैं, उनमें से जो काम करने वाले लोग हैं, ठीक है, उनकी संख्या कितनी है, लगभग जो है वो तीन सौ अट्ठानवे है। एक हजार पर तीन सौ अट्ठानवे लोग जो है वो काम करते हैं। बाकी हो सकते हैं इसमें बच्चे हैं, घर में काम करने वाली महिलाएँ हैं, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं कि तीन सौ अट्ठानवे जो है वो हमारे पास में काम करने वाले लोगों की संख्या है प्रति हजार के ऊपर। माइग्रेशन रेट देखें, कोविड नाइनटीन के समय लोग जो है वो गाँवों की ओर स्विच करने लगे, तो सर्वे जो हुआ था उसके अनुसार ये माइग्रेशन रेट जो है वो थोड़ा सा इंक्रीज हुआ, 28.9% हुआ, क्योंकि लोग जो है गाँवों की तरफ पलायन करने लगे। तो ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में महिलाओं की जो दर है, यानी कि माइग्रेट करने की जो दर है वो 48% है, जबकि शहरों की यदि हम लोग बात करें तो वो 47.8% है, लगभग लगभग दोनों के बराबर है। तो महिलाएँ जो माइग्रेट करती हैं ठीक है, एक स्टेट से दूसरे स्टेट के अंदर, एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में तो ग्रामीण और जो शहरी प्रतिशत है वो लगभग समान है। तो यहाँ से हम लोग एक रिज़ल्ट निकाल सकते हैं कि महिलाएँ जो हैं, महिलाएँ वो क्या करती हैं, ज़्यादा माइग्रेट करती हैं कंपेयर टू मेल के, ठीक है। रोज़गार संबंधी प्रवास की यदि हम लोग बात करें कि जो लोग एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड माइग्रेशन करते हैं तो इसमें 4.4 परसेंट फोर पॉइंट फोर परसेंट जो है वो माइग्रेंट जो एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड माइग्रेंट है वो हुआ, ठीक है, जो कि 2011 के अंदर कितना था, 10 प्रतिशत था। तो यहाँ पर महिलाओं की जैसे मान लीजिए शादी हो जाती है, उसके बाद भी उनको जो है माइग्रेट करना पड़ता है, ये भी एक रीजन है, ठीक है। और ये सर्वे क्या कहता है कि रिसेंटली पेंडेमिक का टाइम आया, तो पेंडेमिक के टाइम में जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो थोड़ा सा बढ़ गया था, गाँव के ऊपर संकट जो था वो ज्यादा गहरा गया था, लेकिन जैसे ही पेंडेमिक थोड़ा कम हुआ उसके बाद में अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो भी क्या हुई, कम हुई, ठीक है। तो महामारी के दौरान रिवर्स माइग्रेशन की वजह से, रिवर्स माइग्रेशन मतलब जैसे मान लीजिए कि एक व्यक्ति जो है वो जयपुर से दिल्ली जाता है, माइग्रेट करता है, लेकिन वापस से वो रिवर्स आता है, दिल्ली से वापस जयपुर आता है, तो उसको हम लोग रिवर्स माइग्रेशन कहेंगे। उसकी वजह से ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगारी की दर काफी अधिक हो गई, जिससे ग्रामीण संकट जो है वो उत्पन्न हुआ। आई थिंक आप लोग समझ रहे होंगे इसको, बहुत ईजी है ये समझना, ठीक है। कोई चीज ना समझ में आ रही है तो मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इंस्टा पर आप लोग मुझे मैसेज कर सकते हैं कि सर इसमें हमको इस टॉपिक में ये प्रॉब्लम थी। तो बेरोजगारी की दर पर वार्षिक रिपोर्ट इसमें से एक विरोधाभास जो है वो दर्शाती है, ठीक है। चलिए अब ये कलेक्शन जो है वो कैसे हुआ है, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस जो है इसने ये कलेक्शन बेसिकली कैसे किया है। तो इस कलेक्शन को करने के लिए गाँव और शहर जो है उनके घरों को यहाँ पर चयनित किया गया और इसमें सबसे पहली बात है कि रोटेशनल पैनल सैंपलिंग डिजाइन जो है उसके आधार पर घर घर जाकर ये जो है वो क्या किया गया, सैंपल्स लिए गए। चार बार जो है वो पीरियडिकली इनके डेटा जो है वो कलेक्ट किए गए और इसके आधार पर ही पूरे ये जो अनएम्प्लॉयमेंट के जितने भी डेटाज हैं इनको क्या किया गया, तैयार किया गया। तो यहाँ पर डिजाइन आप लोग को याद रखनी है कि कौन से डिजाइन है, रोटेशनल पैनल सैंपलिंग डिजाइन जिसको हिंदी में कहते हैं घूर्णनीय पैनल प्रतिदर्श डिजाइन जो है वो इसको कहा जाता है। इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट, ये आप लोग जरूर ध्यान रखना कि जब भी बेरोजगारी के आंकड़ों को तैयार किया जाता है तो किस आधार पर तैयार किया जाता है। अब ये रिपोर्ट जो है वो क्या इंडिकेट करती है, पहली बात कि जो शहरी जनसंख्या थी वो अब गांवों की जनसंख्या के अंदर तब्दील हुई है। पहले लोग जो थे वो भाग भाग के शहरों के अंदर जाते थे, लेकिन अब ये इंडिकेट कर रही है कि गांवों के अंदर जो है वो लोग ज्यादा माइग्रेट कर रहे हैं, गांवों के अंदर लोग ज्यादा रहना पसंद कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर कुछ नहीं हो तो एग्रीकल्चर तो साथ देता ही देता है। इसीलिए ये जो रिपोर्ट है वो क्या कहती है कि ग्रामीण केंद्रित जनसंख्या जो है वो ज़्यादा हो गई है। केंद्र और राज्य स्तर पर कृषि क्षेत्र के अलावा अन्य ग्रामीण नौकरियों का सृजन तथा मनरेगा सरकार के लिए प्राथमिकता का विषय हो सकता है। तो मनरेगा को ज्वाइन जो है वो लोगों ने किया। बहुत सारे लोगों के लिए एम्प्लॉयमेंट का जो ज़रिया है वो मनरेगा बना। लोग गाँवों में बसे। तो ये सारी रिपोर्ट ये कहती है कि गाँवों के ऊपर जनसंख्या का दबाव जो है वो अब धीरे धीरे बढ़ने लगा है। हम लोग यदि जीडीपी की यदि बात करें तो प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी सेक्टर के अंदर सबसे कम जो योगदान रहता है वो प्राइमरी सेक्टर का ही रहता है। लेकिन इस समय क्या हुआ? इस समय ये हुआ कि जीडीपी के अंदर कंट्रीब्यूशन प्राइमरी सेक्टर का सबसे ज़्यादा बढ़ा और बाकी जो थे वो माइनस के अंदर चले गए थे। उनकी ग्रोथ रेट जो थी वो माइनस में चली गई, लेकिन प्राइमरी सेक्टर की ग्रोथ रेट जो है वो पॉजिटिव ही रही। ये बहुत अच्छा है, ठीक है। चलिए, इसलिए गाँव जो है वो सोना है। अब मेजरिंग कैसे करते हैं वो तो हम लोगों ने बता ही दिया है कि यहाँ पर तीन सौ पैंसठ दिनों के दौरान एक लंबे समय तक कोई लाभकारी काम नहीं था और वे सक्रिय रूप से काम की तलाश कर रहे थे, फिर भी उनको नहीं मिला, तो वो जो है वो बेरोजगारी के अंदर उनको काउंट किया जाता है। ये तो आप हम लोग जो है वो पहले ही इसके बारे में समझ चुके हैं, ठीक है। कैसे मेजर करते हैं ये हम लोगों ने स्टार्टिंग में देखा था कि कोई व्यक्ति काम करना चाहता है, ठीक है, लेकिन काम नहीं मिल पाता उसे, पूरे दिन का काम करना चाहता है लेकिन घंटों में ही काम मिलता है, और यदि मान लीजिए एक दिन में से एक घंटा भी कोई काम नहीं मिलता है तो भी वो बेरोजगारी के अंदर जो है वो काउंट किया जाता है। तो ऐसी बहुत सारी डेफिनेशन जो है वो बुक्स के अंदर लिखी हुई है, आप लोग जरूर देखिएगा। तो पूरे दिन के अंदर 24 घंटे हैं, एक घंटे भी काम नहीं मिलता है, बेरोजगार जो है वो कहलाता है, ठीक है। तो ये सारे जो है वो आंकड़े हम लोगों ने देख चुके हैं। बस आप लोग ये ध्यान रखिए कि आ, 2017 में राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, एनएसओ कहते हैं, उनके द्वारा ये पहली बार इसकी शुरुआत की गई थी सर्वेक्षण की। भारत का पहला कंप्यूटर आधारित सर्वेक्षण था 2017 के अंदर, और इसका गठन अमिताभ कुंडू समिति की सिफारिश के आधार पर किया गया था। ये आप लोग नाम जो है वो जरूर ध्यान रखना। अमिताभ कुंडू समिति की सिफारिश पर पहली बार कंप्यूटर आधारित जो है ये गणना की गई थी, जिसमें अनएम्प्लॉयमेंट को दर्शाया गया था, ठीक है, याद रहेगा। चलिए मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि इस समिति का नाम क्या है, वापस से रिपीट कीजिएगा। बढ़ते हम लोग अगले सेक्शन की तरफ। अगला सेक्शन क्या कहता है, प्लेट टेक्टोनिक। मैं आप लोगों ने ज्योग्राफी जब पढ़ी है ना तो शुरुआत यहीं से होती है कि प्लेट टेक्टोनिक को कैसे समझा जाए, क्या होती है प्लेट टेक्टोनिक, और उसके आधार पर ही जितने भी कॉन्टिनेंट्स हैं, ओशंस हैं, वो निर्मित हुए हैं, अर्थक्वेक कैसे आते हैं और वोल्केनोस कैसे बनते हैं, वो सारा इसमें हम लोग समझ लेते हैं। लेकिन रिसेंटली जो टेक्टोनिक प्लेट्स हैं उसके अंदर दो जगह जो है वो आइडेंटिफाई की गई है और उसी के आधार पर न्यू टेक्टोनिक प्लेट मैप जो है वो निर्मित किया गया है। तो जान लेते हैं हम लोग कि वो दो एरियाज कौन-कौन से हैं जहाँ पर न्यू टेक्टोनिक प्लेट मैप जो है वो रिसेंटली बनाया गया है।
पहले हम लोग बात करेंगे कॉन्टेक्स्ट की कि क्या कॉन्टेक्स्ट है, क्या उसमें ऐड किया गया है, प्लेट टेक्टोनिक क्या होती है, क्या जरूरत थी इसको ऐड करने के, नया मैप बनाने के, कौन सी टेक्निक इसमें यूज की जाती है, टेक्निक का नाम आप लोग याद रखना है और क्या चेंजेस हुए हैं वो हम लोग इस सेक्शन के अंदर देखने वाले हैं। सबसे पहले देखिए क्या कॉन्टेक्स्ट है कि पृथ्वी की जो विवर्तनिक, हम लोग कहें कि टेक्टोनिक जो प्लेट्स होती हैं उसमें चेंजेस हुए हैं। देखिए आप लोग ज्योग्राफी पढ़ते हैं, वर्ल्ड ज्योग्राफी की जब आप लोग शुरुआत करते हैं तो सबसे पहले आप लोगों को ये प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी जो है, वैगनर का सिद्धांत आप लोग को पढ़ाया जाता है, होम्स का सिद्धांत आप लोग को पढ़ाया जाता है। तो प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो एडिलेड जो यूनिवर्सिटी है उसके द्वारा एक नया मैप जो है वो तैयार किया गया है, उसमें दो जगह जो है वो आइडेंटिफाई की गई है, बताऊंगा मैं भी आप लोगों को। अब ये प्लेट टेक्टोनिक होती क्या है, मान लीजिए कि आपके पास में एक पानी की जो है वो पूरी की पूरी ट्रे है, ठीक है, पानी की ट्रे है, उसमें पानी भरा हुआ है, उसके ऊपर आप किसी यदि प्लास्टिक के टुकड़े को फेंकेंगे तो प्लास्टिक का टुकड़ा जो है वो तैरने लग जाएगा। नीचे जो था वो तो लिक्विड था ना, ऊपर सॉलिड पार्ट को जैसे ही हम लोगों ने फेंका तो उसके ऊपर तैरने लग गया। तो जो ऊपर तैरता हुआ जो पार्ट है उसी को प्लेट टेक्टोनिक कहा जाता है। लेकिन अर्थ के लैंग्वेज में कैसे समझेंगे? अर्थ के यदि हम लोग कोर सेक्शन में जाएंगे तो वहां पर हाई डेंसिटी फ्लूइड जो है वो वहां पर भरा हुआ है, ठीक है। उसके ऊपर जाएंगे, ठीक है, उसके ऊपर आएंगे तो थोड़ा सा लिक्विड जो है वो और कम डेंस में रहेगा लेकिन ज्यादा क्वांटिटी में रहेगा, और उसी के ऊपर जो है क्रस्ट रहती है जो कि ऊपर तैरती रहती है। तो ये जो आप लोग देख रहे हैं ना ऊपर वाला क्रस्ट वाला पार्ट, उसी को हम लोग कहते हैं क्या, प्लेट टेक्टोनिक जो है वो कहा जाता है। तो लिथोस्फीयर जो कि लिक्विड फॉर्मेट के अंदर है उसके ऊपर प्लेट जो है वो तैरती रहती हैं, फ्लोट करती हैं, उसको प्लेट टेक्टोनिक कहा जाता है। I think आप लोगों को क्लियर हो रहा होगा, ठीक है। अब जब ये प्लेटें आपस में टकराती हैं तो भूकंप और ज्वालामुखी जो है वो बनते हैं। किस तरीके से बनते हैं वो हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं, ठीक है। क्या जरूरत थी इसकी? देखिए कुछ ऐसी थ्योरीज थी जो कि समझ में नहीं आ रही थी। जैसे हम लोग इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट की बात करें तो दोनों के बीच में एक मिड रीजन जो था वहां पे कुछ वैज्ञानिक और साइंटिस्ट को समझ में नहीं आ रहा था कि बेसिकली ना तो ये इंडो प्लेट ना ऑस्ट्रेलियन प्लेट से मैच करता है। इसीलिए एक नया जो है वो मॉडल तैयार करने के बारे में सोचा गया ताकि अच्छे से हम लोग अर्थक्वेक और वॉल्केनाइज जो है इनका अध्ययन कर सकें, ठीक है। तो भू खतरों संबंधी जोखिम मॉडल में सुधार करने के लिए प्लेट मॉडल का उपयोग किया जा सकता है, ठीक है। ये तो मैंने आप लोग को बता ही दिया है। अब आप लोगों को मैप दिखाने की बारी जो है वो आ चुकी है। यहां पर आप लोग देखेंगे कि भूकंप और ज्वाला ज्वालामुखी, जैसे मान लीजिए कि ये जो अफ्रीकन प्लेट है इसी से ही यहाँ पर टूट टूट के सारे अलग हुए हैं। तो ये नॉर्थ अमेरिकन प्लेट जो है वो किस तरफ अलग हुई है? ये अलग हुई है नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन के अंदर, ठीक है। अब मान लीजिए कि जैसे ही ये वहां पर जाकर ओशनिक, पैसिफिक ओशनिक प्लेट टकराई है तो यहां पर रॉकीज माउंटेन जो है वो बन गए हैं।
साउथ अमेरिकन प्लेट जो है, जब ये साउथ पैसिफिक प्लेट से जाकर, ओशनिक प्लेट से जाकर टकराई है तो यहाँ पर एंडीज पर्वत जो है वो बन चुका है। ऑस्ट्रेलिया की यदि हम लोग बात करें तो इस तरफ़ है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, हिमालय जो है वो यहाँ पर बन चुका है। तो इस तरीके से जो है वो फोल्डेड माउंट बने हैं। लेकिन यदि मान लीजिए कि जब एक प्लेट दूसरी प्लेट से टकराती है तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा भयंकर टक्कर होती है, उससे भूकंप जो है वो तो निर्मित होते हैं। तो यहाँ पर आप लोग को एक बात तो पता लग गई कि जो पानी वाली प्लेटें हैं इनको हम लोग कहते हैं ओशन प्लेट, जो पानी की प्लेटें हैं उनको हम लोग कहते हैं ओशन प्लेट, और जो भूमि वाली लैंड जो प्लेट है इसको हम लोग कहते हैं कॉन्टिनेंटल प्लेट। ठीक है, जब एक कॉन्टिनेंटल प्लेट ओशनिक प्लेट से टकराती है तो ओशनिक जो प्लेट होती है वो ज़्यादा हेवी रहती है, ज़्यादा भारी रहती है, हाई डेंस रहती है। तो ओशनिक जो प्लेट है वो नीचे की ओर धंस जाती है, ठीक है, और उसके ऊपर जो है वो कॉन्टिनेंटल प्लेट चढ़ जाती है। और यही जो इस हिस्सा है ओशनिक प्लेट का, जो सबसे नीचे वाला हिस्सा है, ये मेल्ट होकर ऊपर की ओर प्रेशर जो है वो डालता है और ये वॉल्केनो के रूप में क्या हो जाता है, क्रिएट हो जाता है। ठीक है, तो जब भी ओशनिक प्लेट और कॉन्टिनेंटल प्लेट आपस में टकराती है तो वहाँ पर वॉल्केनो आएगा ही आएगा, ये बिल्कुल निश्चित है। ठीक है, भूकंप तो आएगा ही आएगा। यदि मान लीजिए कि दो कॉन्टिनेंटल प्लेट आपस में टकराती है तो दोनों ही जो है वो कम भार की हैं, इसलिए दोनों क्या हो जाएँगी, ऊपर की ओर उठ जाएँगी, कुछ इस तरीके से। ये मैंने डायग्राम जो है वो आप लोगों के लिए बनाया है। दोनों जो है टकराएँगे एक दूसरे से, एक दूसरे की तरफ़ खिसक रही हैं, ऊपर की ओर उठ जाएँगी। यदि दोनों ही ओशनिक प्लेट है तो क्या होंगी, दोनों ही नीचे जो है वो सबडक्ट हो जाएँगी, नीचे की तरफ़ जो है वो चली जाएँगी, दोनों ही पिघलेंगी और वॉल्केनो निर्मित होगा। तो इस तरीके से ये प्लेट जो है वो क्या करती हैं, एक जगह से दूसरी जगह मोशन करती हैं। लेकिन इसमें ये जो आप लोग राउंड के अंदर देख रहे हैं ना, इसको नाम देते हैं हम लोग वन और इसको नाम देते हैं हम लोग टू। ठीक है, तो एक तो है इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट के बीच में, और यहाँ पर जो है तस्मानिया एक आइलैंड है, इसके बिल्कुल नजदीक है ये दूसरी वाली। दोनों के नाम भी हैं जो कि आप लोग को अच्छे से याद रखने हैं, अभी मैं बताऊंगा आप लोगों को। ठीक है, अब इसमें टेक्निक कौन सी यूज ली जाती है, इसमें जो है ओरोगेनी मॉडल जो है वो इसमें यूज किया जाता है। बेसिकली जब प्लेटें खिसकती हैं, एक दूसरे से दूर होती हैं, तो उन्हीं प्रक्रियाओं और जो पर्वत निर्माण हो रहे हैं, जैसे मैंने अभी आप लोगों को बताया एंडीज बन रहा है, रॉकीज बन रहा है, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज बन रहा है, हिमालय बन रहा है, उन्हीं के आधार पर ओरोजेनी मॉडल जो है इसको यूज किया जाता है और ये डिसाइड किया जाता है कि कौन सी प्लेट्स खिसक रही हैं और उनसे क्या निर्मित हो रहा है। तो टेक्निक जो है वो आप लोग जरूर याद रखना। दो प्लेटें मैंने आप लोग को बताई, एक जो प्लेट है उसको हम लोग कह रहे हैं मैकवेयर माइक्रो प्लेट। पहली तो ये प्लेट है मैकवेयर माइक्रो प्लेट जो कि तस्मानिया के दक्षिण में था, ठीक है, और दूसरी कौन सी है इंडो ऑस्ट्रेलियन के बीच में कैप कॉर्न माइक्रो प्लेट, ठीक है।
कैपक्रॉन माइक्रो प्लेट जो है ये आप लोग को दूसरी याद रखनी है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। रिपीट करके मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, दोनों के दोनों के नाम वापस रिपीट कर दीजिए, मैकवेयर और कैपक्रॉन, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बात कर लेते हैं। तो ये आप लोग समझ चुके होंगे कि किस तरीके से जो कॉन्टिनेंटल प्लेट है उनका क्या शिफ्टिंग हुई है, दो प्लेट जो है वो कौन-कौन सी बनी है। चलिए, डोभाल, अजीत डोभाल भाई भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं और इनके द्वारा एक मीटिंग जो है वो उसमें पार्टिसिपेट किया गया है और ये मीटिंग चाइना के द्वारा आयोजित करवाई गई थी। इनके बारे में बताया जाता है कि इतने तेज तर्रार हैं कि पाकिस्तान में रहकर भी इन्होंने जासूसी जो है वो की है, है ना, तो कम मत समझिएगा, ठीक है। तो Doval attends meeting hosted by China. चलिए बढ़ते हम लोग इस लेक्चर में, इस सेशन के अंदर आ गए। क्या कॉन्टेक्स्ट है, ठीक है, फिर recommendation by India during meeting, India के द्वारा क्या रिकमेंडेशन दी गई। ब्रिक्स की हम लोग बात करेंगे क्योंकि ब्रिक्स जो है वो ब्रिक्स के बारे में तो यहाँ पे डिस्कस किया गया और ब्रिक्स बैंक की तो हम लोग बात करेंगे ही करेंगे, मतलब न्यू डेवलपमेंट बैंक की हम लोग बात करेंगे। इश्यूज क्या है इंडिया और चाइना के बीच में, गलवान वैली को हम लोग लेकर चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो अजीत डोभाल जो है वो चाइना के द्वारा एक मीटिंग आयोजित की गई, उसमें पार्टिसिपेट कर चुके हैं, ठीक है। चलिए, तो भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं अजीत डोभाल, इन्होंने इसके अंदर पार्टिसिपेट किया और इसका उद्देश्य, मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि किस तरीके से जो ब्रिक्स मेंबर्स हैं उनकी जितनी भी पॉलिटिकल और सिक्योरिटी कॉर्पोरेशन जो है इसको कैसे बढ़ाया जाए, इसको स्ट्रेंथ जो है वो कैसे दी जाए। लेकिन यहाँ पर दो देश जो है वो बड़े इंपॉर्टेंट थे, एक तो इंडिया और एक चाइना, है ना। दोनों एक दूसरे के काउंटर पार्ट हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी चाइना के अंदर मीटिंग आयोजित हुई, हम लोग डरे नहीं, चलो देखिए देख लेंगे, होगा जो देखा जाएगा, ठीक है। चलिए, तो बिना किसी शर्त के देखिए रिकमेंडेशन क्या दी गई इंडिया के, कि बिना किसी शर्त के आतंकवाद जो है इस पर लगाम कसनी होगी। सबसे पहली रिकमेंडेशन जो है वो इंडिया के द्वारा दी गई, यानी कोई भी शर्त जो है वो नहीं मानी जाएगी। दूसरा, आतंकवादियों के द्वारा जो आईटी है उसकी उपयोग पर रोक लगाई जाएगी। कै, कैसे जो है वो इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी जो है जो यूज करते हैं टेररिस्ट जो यूज करते हैं, इस पर कैसे रोक लगाई जाए, उस पर जो है जल्दी रोक लगाई जाए। तीसरा, need for urgent reform of the multilateral system, जो बहुपक्षीय प्रणाली है यानी कि ब्रिक्स देशों के बीच में, उसमें कैसे सुधार किए जाएं। इसके बाद में सप्लाई चेन मैनेजमेंट है, इसमें कैसे इंप्रूवमेंट किए जाएं। तो ये जो है भारत ने कहा कि जल्दी इसके अंदर इंप्रूवमेंट करो, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी जो है टेररिस्ट के लिए उस पर रोक लगाओ, बिना किसी शर्त के जो है आतंकवादियों से जो है वो अब इस मामले का निपटारा किया जाए। इस तरीके से जो है वो क्या किया जाए, भारत ने अपनी रिकमेंडेशन दी है।
ठीक है, ब्रिक्स जो है उसके कौन कौन से एरियाज हैं काम करने के? सबसे पहले इकोनॉमिक कॉर्पोरेशन होता है, पीपल टू पीपल एक्सचेंज होता है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट की हम लोग बात करते हैं, पॉलिटिकल एंड सिक्योरिटी कॉर्पोरेशन है, फिर कॉर्पोरेशन मैकेनिज्म है, सहयोग तंत्र है एक देश से दूसरे देश के बारे में। ठीक है, तो जैसे ब्राजील है, रशिया है, इंडिया है, चाइना है, साउथ अफ्रीका है। साउथ अफ्रीका बाद में मिला 2010 के अंदर, पहले ब्रिक था फिर बाद में ब्रिक्स कहलाया। ठीक है, फिर न्यू डेवलपमेंट की बात करें तो इसका मुख्यालय कहां पर है? शंघाई के अंदर है। इसकी स्थापना 2014 में ब्राजील के फोर्टालेजा एक सम्मेलन हुआ था, ठीक है, उसके अंदर छहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के दौरान की गई थी। ठीक है, न्यू डेवलपमेंट ब्रिक्स सदस्यों के बीच एक परामर्शदात्री तंत्र का काम करता है जिसमें सभी सदस्य देश समान अधिकार जो है वो रखते हैं। गलवान वैली का इंसिडेंट आप लोग जानते होंगे, अक्साई चीन के अंदर शोक जो है नदी है, उस शोक नदी के ऊपर ही यानी कि एलएसी जो है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, वहां पर ही जो है ये गलवान वैली स्थित है। झड़प हुई थी 2020 के अंदर और वहां पर काफी ज्यादा नुकसान भी हुआ था। कर्नल संतोष बाबू जो थे वो भारत से शहीद भी हो गए थे, बिहार के वो रहने वाले थे। तो गलवान जो क्षेत्र है वो लद्दाख और अक्साई चीन के मध्य है, भारत चीन की सीमा के निकट है। इसी क्षेत्र में एलएसी पर भारत और चीन के बीच जो है वो क्या हुई थी, झड़प हुई थी और ये एक दूसरे को क्या करते हैं, विभाजित करते हैं। गलवान नदी का स्रोत नियंत्रण सीमा पर चीन की ओर स्थित अक्साई चीन में है और यह पूर्व से लद्दाख की ओर बहती है, यानी कि पूर्व से यानी कि भारत की ओर जो है वो बहती है, जहां यह नियंत्रण सीमा के पार भारत की ओर शोक नदी से आकर मिल जाती है। तो गलवान नदी जो है वो किस में आकर मिलती है, शोक नदी में, जो कि ईस्ट टू वेस्ट फ्लो होती है, मतलब अक्साई चीन से लद्दाख की ओर फ्लो होते हुए शोक नदी में मिलती है और यही एलएसी का डिसाइड करती है। यहीं पर जो है वो झड़प हुई थी। ठीक है, तो अब जो है ये इंडिया और चाइना के बीच में क्या डिस्प्यूट है, अक्साई चीन को लेकर डिस्प्यूट है, इसके रणनीतिक रूप को लेकर जो है डिस्प्यूट है। बेसिकली आप लोगों ने वहां पर कुल एट फिंगर जो है उसका मैप देखा होगा, कुल एट फिंगर्स है, चार जो है वो इंडिया के पास में है, चार जो है वो किसके पास में है, चाइना के पास में है। लेकिन चाइना ने क्या किया, बेसिकली चार तो उसके पास में थी ही, प्लस दो की तरफ वो आगे और बढ़ गया। इंडिया वाले की जो फिंगर्स हैं, फिंगर्स मतलब कि वहां के माउंटेन वैली जो है उनकी तरफ बढ़ गया। इंडिया ने उसका ऑब्जेक्शन किया, उसके बाद में झड़प हुई और वापस जो है वो अपनी अपनी सीमाओं के अंदर ये लौट चुके हैं। चलिए आगे हम लोग बात कर लेते हैं demolition drives may challenge the rule of law. देखिए अभी आप लोग को पता होगा कि नूपुर शर्मा ने जब स्टेटमेंट दिया उसके बाद काफी ज्यादा सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाया गया। ठीक है, जिन सार्वजनिक संपत्तियों से लोग बेघर हुए तो वहां पर एक मुद्दा उठा और वो था रूल ऑफ लॉ का आर्टिकल 14।
आर्टिकल 14 ये कहता है कि कानून जो है वो सभी के लिए बराबर है और वहाँ पर संपत्ति के अधिकार की भी बात की गई। संपत्ति का अधिकार को आप लोग को पता है कि जब फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था तो इसको फंडामेंटल राइट से उठाकर किसमें रख दिया गया था? कॉमन लॉज के अंदर जो था वो रख दिया गया था। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं इसका क्या कॉन्टेक्स्ट है, रूल ऑफ लॉ क्या कहता है और आर्टिकल नंबर 300 ए जो है वो क्या कहता है। ठीक है, चलिए रिसेंटली पैगंबर यानी कि प्रोफेट मोहम्मद के ऊपर टिप्पणी हुई और टिप्पणी होने के बाद काफी ज्यादा तोड़फोड़ भी हुई। अब रिसेंटली हुआ क्या कि वहाँ पर तोड़फोड़ होने के बाद लोगों की संपत्ति जो थी वो उनसे छिन गई। अब लोगों को संपत्ति का अधिकार है, उन्होंने खरीदा है उसको, तो आर्टिकल 300 ए जो है वहाँ पर संपत्ति का अधिकार अभी वर्तमान के अंदर उल्लेखित है। तो रूल ऑफ लॉ ये कहता है कि यदि हर चीज की भरपाई हो रही है तो संपत्ति की भरपाई जो है वो भी होनी चाहिए। तो रूल ऑफ लॉ जो है वो एक कानूनी सिद्धांत है और उसको कहाँ पर लिखा गया है, आर्टिकल नंबर 14 के अंदर जो है वो लिखा गया है। यह सिद्धांत मुख्य रूप से समाज के भीतर कानून के प्रभाव और अधिकार, विशेष रूप से सरकारी अधिकारियों के व्यवहार पर नियंत्रण को संदर्भित करता है। समझ रहे हैं आप लोग, इसमें क्या होता है, कानून जो है वो सर्वोपरि होता है। इसमें अधिक कोई भी अधिकारी है उसके द्वारा आ, कोई रूल्स बनाए गए हैं वो प्रभावी नहीं होंगे। बेसिकली कानून जो है वो इसमें अप्लाई होंगे। तीन जो है फंडामेंटल प्रिंसिपल्स एवी डाइसी के द्वारा दिए गए थे जो कि इंग्लैंड से संबंधित थे। तो ये जो भावना है रूल ऑफ लॉ, ये हमने कहाँ से लिया है, इंग्लैंड से लिया है। एवी डाइसी के द्वारा तीन मूलभूत सिद्धांत जो है वो बताए गए थे। इसमें से दो जो थे वो इंडिया ने अडॉप्ट किए। दो कौन से थे, इक्वलिटी बिफोर लॉ, मतलब कानून के समक्ष सभी समान है, ठीक है। दूसरा था इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, ठीक है, कानून जो है यानी कि विधियों का समान संरक्षण, दोनों आप लोगों ने पढ़े होंगे। तो तीन मूलभूत सिद्धांत जो थे इनमें से दो किसने अपनाए, भारत ने अपनाए। इसमें से एक था इक्वल बिफोर लॉ, ठीक है, इक्वलिटी बिफोर लॉ, विधि के समक्ष सभी समान है, कानून सबसे ऊपर है और कानून से ऊपर कोई भी नहीं है, चाहे किसी अधिकारी ने कानून बनाया है तो भी ऊपर नहीं है। कानून जो है जो संविधान में लिखा हुआ है वो सभी के लिए लागू होता है, समान रूप से जो है वो लागू होता है, चाहे गरीब हो, अमीर हो, निम्न हो, उच्च हो, वो क्या होता है, समान रूप से सभी व्यक्ति के ऊपर लागू होता है, ठीक है। तो यहाँ पर यदि हम लोग देखें कि इक्वलिटी बिफोर लॉ जो है इसको नेगेटिव अप्रोच के अंदर देखा जाता है। नेगेटिव अप्रोच मींस नकारात्मक अवधारणा इसको कहा जाता है। कैसे? क्योंकि यदि मान लीजिए कि कानून के सामने कोई बुजुर्ग महिला आई है, कोई विकलांग व्यक्ति है, तो उसको वो कानून नहीं देखेगा, आँखों पे पट्टी बांधा हुआ है, उसके सामने सभी लोग जो है वो बराबर है, इसीलिए यहाँ पर नेगेटिव अप्रोच जो है वो दिखाई देती है। जबकि हम लोग देखें इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ यानी कि विधियों के का समान संरक्षण, उसमें कहते हैं कि यदि कोई विकलांग व्यक्ति है तो उसको अलग से, महिलाओं, बच्चों को अलग से जो है वो प्रावधान किया जाएगा, उसमें प्रोटेक्शन जो है वो दिया जाता है। तो दोनों जो है वो अलग अलग है। इसमें इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ़ लॉ ये एक सकारात्मक अवधारणा है, पॉजिटिव एक अप्रोच है, ठीक है। तो एवीडाइसी के द्वारा तीन अवधारणाएँ दी गई थी, उनमें से दो जो है वो भारत ने अपनाई है, दोनों मैंने आप लोगों को समझा दिया है। आगे हम लोग बात करें आर्टिकल नंबर 300 ए की। 300 ए क्या कहता है कि किसी व्यक्ति को उसकी संपत्ति से विधि के प्राधिकार से ही वंचित किया जाएगा, अन्यथा नहीं। कोई कानून बनाकर ही उसको उसकी संपत्ति से बेदखल किया जाएगा, तोड़फोड़ करके नहीं, क्योंकि उसको तोड़फोड़ करने से उसकी संपत्ति का नुकसान हो रहा है और वो अपनी संपत्ति से बेदखल हो रहा है। समझ रहे हैं आप लोग? इसलिए 300 ए जो है उसके अंदर संपत्ति के अधिकार को रखा गया, लेकिन वो एक मौलिक अधिकार नहीं है, वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। और अमेंडमेंट कौन सा था? कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिए कि वो अमेंडमेंट जो था वो कौन सा था। यहाँ पर भी आप लोगों को ये अमेंडमेंट जो है वो दिख चुका है, ठीक है। एक है के टी प्लांटेशन प्राइवेट लिमिटेड बनाम कर्नाटक राज्य 2011 का मामला। उसमें कोर्ट ने यह माना कि संविधान के अनुच्छेद 301 के तहत किसी व्यक्ति को उसकी संपत्ति से वंचित करने के लिए सार्वजनिक उद्देश्य एक पूर्व शर्त है और मुआवजे का दावा करने का अधिकार भी उस अनुच्छेद में अंतर्निहित है। कई बार देखते हो कि सरकार के हाईवे जो है वो किसी लैंड से गुजर रहे हैं, वहाँ से कई बस्तियों को, कई लोगों को हटा दिया जाता है, मकान जो है वहाँ से हटा दिए जाते हैं। तो सार्वजनिक उद्देश्य है इसलिए वहाँ से मकान हटाए जा रहे हैं, लेकिन उनकी क्षतिपूर्ति जो है वो होना जरूरी है, उनका मुआवजा देना जरूरी है। चलिए समझ गए आप लोग इस लेक्चर को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। Proposed reforms to WTO will hurt developing nations. India के द्वारा क्या कहा गया है? इंडिया के द्वारा कहा गया है कि डब्ल्यूटीओ जो है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसकी द्वारा जो भी प्रपोज रिफॉर्म है वो डेवलपिंग नेशंस को प्रभावित करेंगे, जितने भी विकासशील देश हैं उनको प्रभावित करेंगे। जैसे सब्सिडी का मामला जो है वो बहुत ज्यादा गर्माता है, क्योंकि विकासशील देशों को सब्सिडी ज्यादा देनी पड़ती है, क्योंकि वहाँ के रहने वाले जो लोग हैं उनकी परचेजिंग पावर कम रहती है। तो उनकी परचेजिंग पावर को बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट के द्वारा सब्सिडी जो है वो दी जाती है ताकि वो प्रोडक्ट जो है वो उनकी पहुँच में बन सके। लेकिन इंडिया का ये कहना है कि जो भी डब्ल्यूटीओ, डब्ल्यूटीओ के जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वो डेवलपिंग नेशंस को क्या करते हैं, हर्ट करते हैं, इसलिए उसमें सुधार की जरूरत है। ठीक है, क्या कंसर्न उठाया है वो हम लोग देख लेते हैं। तो दो पॉइंट है हमारे पास में, एक तो कॉन्टेक्स्ट है और what are the concern raised by India at WTO. ठीक है, तो भारत ने चिंता व्यक्त की है कि जो भी सुझाव अभी रिसेंटली निर्धारित किए गए हैं, उनसे विकासशील देशों का पहुँच सकती है, नुकसान पहुँच सकता है। सबसे पहले हम लोग बात करें सब्सिडीज की। सब्सिडीज में मछुआरों को नुकसान होगा। क्यों होगा? क्योंकि सब्सिडीज पर रोक लगाने के लिए जो है वो डब्ल्यूटीओ के कहा गया, लेकिन भारत ये कहता है कि 20 साल तक जो है वो अब तक छूट दी जानी चाहिए, क्योंकि भारत के अंदर फिशरीज जो है वो अब तक इतना डेवलप डेवलप नहीं हुआ है। इसलिए जो मत्स्य सब्सिडी है पर रोक लगाने के लिए 20 साल की बातचीत पर व्यापक छूट दिए जाने की मांग भारत के द्वारा की गई है। पहले इस पर रोक लगाई जा रही थी, लेकिन जो है इस पर 20 साल की और जो है इसको एक्सटेंड किया जाए। दूसरी बात, मछुआरे जब भी फिशरिंग करते हैं, समंदर में उतरते हैं, कई नॉटिकल मील्स तक वो अपनी फिशरिंग करते रहते हैं। इसीलिए भारत के द्वारा ये कहा गया कि 200 नॉटिकल मील्स तक जो है उन मछुआरों को क्या की जाए, फिशरिंग करने की वहाँ पर अनुमति दी जाए और इसके लिए 25 साल जो है वो निर्धारित किए जाए, मतलब 25 साल जो है इसके अंदर क्या किए जाए, एक्सटेंड किए जाए। तो ये बहुत ज्यादा जरूरी है। भारत के द्वारा जो है ये कंसर्न वहाँ पर डब्ल्यूटीओ के अंदर उठाया गया। और क्या कंसर्न है? ई कॉमर्स को लेकर कंसर्न है कि भारत को डर है कि नए नियम विदेशी कंपनियों को अनुचित रूप से बाजार तक अनिवार्य पहुँच का बहाना दे सकते हैं। जितनी भी विदेशी कंपनियाँ होती हैं वो लालच देती हैं, डिस्काउंट्स वगैरह देती हैं, ठीक है, तो वो क्या होता है, इलीगल तरीके से बाजार तक अनिवार्य पहुँच को बढ़ा देते हैं। लेकिन वो क्या होता है कि इससे ग्राहक जो है, कस्टमर, वो थोड़ा सा भयभीत होता है, डर जाता है। इसमें इससे तेजी से बढ़ते घरेलू जो ई कॉमर्स क्षेत्र को नुकसान होगा, जो कि अभी भी भारत में विकसित हो रही है। जैसे आप लोग देखते हैं कि भारत की कोई ई कॉमर्स कंपनी है, फ्लिपकार्ट है, यदि कोई विदेशी कंपनी है उसको ज्यादा छूट दे दी गई है मार्केट के अंदर, तो वो क्या करेगी, एनकोर्च करने की कोशिश करेगी इंडियन ई कॉमर्स मार्केट को, और धीरे धीरे जो है वो उसको क्या कर देगी, तबाह कर देगी। तो उस पर भी जो है वो लगाम लगाने की जरूरत है, न्यू रूल्स जो है वो लाने की जरूरत है, इंडिया ने कहा। फिर है जितने भी फूड प्रोडक्ट्स हैं इसको भी क्या किया जाए, इनके ऊपर भी एक रेट जो है सब्सिडीज वो डिसाइड की जाए, ताकि इंडियन जो मार्केट है, डोमेस्टिक मार्केट है, उसमें थोड़ा सा पुशअप मिले। तो सब्सिडीज जो है उन नियमों के ऊपर वापस से बात करने की जो है वो कहा गया। तो खाद्य सब्सिडी जो है इस पर एक्सटेंड करने के लिए भारत, भारत जो है वो अड़ा हुआ है डब्ल्यूटीओ के अंदर, अंदर भी। और डब्ल्यूटीओ क्या कहता है कि डब्ल्यूटीओ जो है वो फूड सब्सिडी को समाप्त करने या फिर कम करने की बात करता है, लेकिन भारत एक्सटेंड करने की बात करता है। और भी कई पैरामीटर हैं, जैसे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट से रिलेटेड है, आईपी अधिकार है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आईपी अधिकारों को स्थगित करना चाहता है, ठीक है। क्या है, जैसे मान लीजिए कि किसी ने कोविड की जो है वैक्सीन बना ली है तो वो उसका पेटेंट करवा लेगा और दूसरे देशों को महंगो दा, महँगे दामों में बेचेगा। लेकिन भारत का ये कंसर्न है कि वो जो है उसको पेटेंट से मुक्त किया जाए और उसकी आईपी के अधिकार जो है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के जो अधिकार हैं उसके अंदर क्या किया जाए, विस्तार किए जाए, दूसरे देशों को भी ये टेक्निक दी जाए। अभी हम लोग आगे लेक्चर में भी देखेंगे कि इसके अंदर और क्या हुआ है, मतलब डब्ल्यूटीओ से रिलेटेड एक जो है वो हम लोग सेक्शन अभी आगे और लेने वाले हैं अलग से, जिसमें ये भारत के द्वारा जो भी मांगे उठाई गई हैं उनको क्या किया गया है, स्वीकार किया गया है। ठीक है, विशेष और विभेदक व्यवहार को जारी रखना, ऐसा व्यवहार सभी विकासशील सदस्यों के लिए एक संधि अंतर्निहित और गैर परक्राम्य अधिकार रह रहा है, है ना। तो आपको थोड़ा सा हिंदी में ये नहीं समझ में आ रहा होगा, आसानी समझिए। देखिए क्या होता है कि विकासशील जितने भी देश हैं, डेवलपिंग जितने भी नेशंस हैं, उनके साथ में भेदभाव किया जाता है, क्योंकि आप लोग को पता है कि जितने भी विकसित देश थे उन्होंने अभी विकासशील देशों को बहुत वैक्सीन जो है वो सप्लाई की, जिसको हम लोगों ने कहा वैक्सीन डिप्लोमेसी। ठीक है, लेकिन उनके साथ में क्या हो, होना चाहिए, बिना किसी भेदभाव के हर देश के साथ में एक समान व्यवहार होना चाहिए। ठीक है, तो ये सारा जो है ये पूरा माजरा था। भारत ने सारे कंसर्न जो है वहाँ पर उठाए हैं। आगे अभी एक सेक्शन और आएगा डब्ल्यूटीओ से रिलेटेड, वहाँ पर जो भारत ने कंसर्न उठाए हैं इनको डब्ल्यूटीओ ने मान लिया है। तो डब्ल्यूटीओ के कौन-कौन से, डब्ल्यूटीओ के द्वारा कौन-कौन से जो है वो मान लिए गए हैं जो भारत ने रिकमेंड किए थे, वो भी आगे हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट देखिए, India ranks third in renewable energy installation in 2021। Bharat की जो रैंक है वो चाइना और रूस के बाद में तीसरे नंबर पर रिन्यूएबल एनर्जी इंस्टॉलेशन के अंदर भारत जो है वो आ चुका है 2021 के अंदर। देखते हैं क्या कंसर्न हमारे पास में है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिन्यूएबल एनर्जी जो है उसमें भारत जो है वो धीरे-धीरे आगे बढ़ रहा है। लेकिन भारत के साथ में एक बड़ा कंसर्न ये भी है कि भारत के अंदर जितना भी ये सोलर इक्विपमेंट्स हैं इनको डंप किया जाता है। डंप इन द सेंस, यदि मान लीजिए कि किसी मोबाइल फोन की वैल्यू जो है वो 20 साल है, अब आप लोग को पता है कि यार 20 साल में खराब हो जाएगा। आपने क्या किया कि 15 साल के बाद जो है 15 साल आपने यूज किया और 5 साल के लिए किसी और को बेच दिया, वो भी अच्छे दामों में। अब आपके सिर से जो है वो आफत कम हुई और दूसरे के गले जो है वो आफत पड़ गई। अब वो जाने उसका काम जाने कि 5 साल के बाद उसको ठीक कराएगा, फेंक देगा, कहाँ फेंकेगा, क्या कचरा जो है उससे बनेगा। तो ठीक वैसे ही सोलर पैनल जो इक्विपमेंट्स हैं ये भारत के अंदर डंप किए जाते हैं डेवलप्ड नेशंस के द्वारा, और उनकी जो एज होती है वो लगभग 30 साल की होती है। तो लगभग 20 साल के आसपास वो देश जो है वो काम में ले लेते हैं और 10 साल के लिए भारत को डंप कर देते हैं। लेकिन भारत जो है वो काफी हद तक इनको समझ चुका है।
ठीक है, बात करते हैं हम लोग आगे। कॉन्टेक्स्ट क्या है, रिपोर्ट क्या कहती है, भारत के द्वारा क्या इफ़ेक्ट है, इफर्ट्स हैं, और ये आर ई एन जो है ये क्या चीज़ है, ये हम लोग बात करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। देखिए कॉन्टेक्स्ट क्या है। 21वीं शताब्दी के अंदर भारत जो है वो तीसरे स्थान पर बन चुका है। भारत ने चीन और रूस के बाद जो है वो तीसरा स्थान जो है वो हासिल किया है। तो पहले पर है चाइना, दूसरे पर रूस। किस मामले में? जितने भी रिन्यूएबल एनर्जी इंस्टॉलेशंस हैं, जो इक्विपमेंट हमने बनाए हैं, जैसे आप लोगों को पता होगा कि हाल ही के अंदर तेलंगाना में फ्लोटिंग जो सोलर पावर प्लांट है इसको इनोग्रेट कर दिया गया है, वो शुरू हो चुका है। उस मामले में जो है वो भारत अब तीसरे स्थान पर है। ठीक है, तो भारत में वर्ष 2020-21 के दौरान 15.4 गीगावाट जो रिन्यूएबल एनर्जी है इसकी स्थापना की गई। आंकड़े जो है वो आप लोग याद रखिएगा, थोड़े बहुत आंकड़े ज़रूर याद रखना। फिर भारत पहली बार जर्मनी को पीछे छोड़ चुका है। ठीक है, और 2021 में जो रिन्यूएबल एनर्जी के जितने भी इंस्टॉलेशंस हैं उनमें चौथे स्थान पर जो है वो पहुँच चुका है। मतलब जर्मनी जो है वो चौथे स्थान पर, भारत जो है वो तीसरे स्थान पर। ठीक है, तो भारत जो है वो 60.4 गीगावाट के साथ में तीसरे स्थान पर जो है वो पहुँच चुका है। रिपोर्ट क्या कहती है वो भी सुन लीजिए। ठीक है, सबसे पहले ऑल ओवर वर्ल्ड की हम लोग बात करें तो कुल मिलाकर 3146 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी जो है वो पिछले साल 2021 के अंदर क्या की गई है, प्रोड्यूस की गई है, जो कि 11 प्रतिशत अधिक है। तो पूरे यदि विश्व की हम लोग बात करें तो 3146 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी जो है वो प्रोड्यूस की जाती है। ठीक है, इनमें यदि हम लोग बात करें रिन्यूएबल एनर्जी की, ठीक है, रिन्यूएबल एनर्जी की बात करें तो जितनी भी रिन्यूएबल एनर्जी है तो वैश्विक ऊर्जा उपयोग में अक्षय ऊर्जा की हिस्सेदारी 2021 में स्थिर रही, लेकिन 2050 तक जो है वो नेट ज़ीरो कार्बन एमिशन का लक्ष्य जो है वो रखा है। लेकिन इस लक्ष्य तक पहुँचने के लिए अभी जो लक्ष्य है वो क्या है, पूरे नहीं है। समझ रहे आप लोग? तो 2050 तक नेट ज़ीरो उत्सर्जन तक पहुँचने के लिए आवश्यक लक्ष्यों के करीब अभी तक नहीं है। तो पूरी दुनिया को चाहिए कि रिन्यूएबल एनर्जी के इंस्टॉलेशन जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा किए जाएँ, ताकि 2050 तक नेट ज़ीरो कार्बन एमिशन के लक्ष्य तक पहुँचा जा सके। ठीक है, तो ये आप लोग ज़रूर ध्यान रखना कि पूरे विश्व में कितनी है और भारत जो है वो अभी कितना प्रोड्यूस कर रहा है। रिपोर्ट और क्या कहती है कि अभी कोविड पैंडेमिक जो हुआ था उसमें जो निवेश यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर निवेश और स्थापना जो है उसके अंदर वृद्धि की गई, क्योंकि लोगों को यह पता लगा कि कार्बन जो है वो कितना नुकसान पहुँचा सकता है, इसीलिए उन्होंने स्विच करना शुरू किया रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ़। यूक्रेन संकट का इस पर क्या प्रभाव हुआ? यूक्रेन पर रूस के आक्रमण ने।
ऊर्जा संकट को और बढ़ा दिया। ठीक है, कैसे? क्योंकि आप लोग को पता है कि ऑयल सप्लाई जो है उधर से होता है, रूस की तरफ़ से होता है, लेकिन इस दौरान नहीं हो पाया और इस समय ऊर्जा संकट जो है वो सभी देशों के सामने बढ़ गया। इसके साथ में ही गैस सप्लाई जो है वो भी रुक गई। तो ऊर्जा संकट जो है एनर्जी का वो ज़्यादा बढ़ा और इसलिए रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ़ स्विच करने लगे देश। हालाँकि सरकारों ने जो फॉसिल फ्यूल है इसके उत्पादन और सब्सिडी को बढ़ाकर इसका जो है प्रत्युत्तर दिया। मतलब जितने भी फॉसिल फ्यूल्स हैं इनके ऊपर सब्सिडीज बढ़ा दी ताकि लोगों तक इसकी पहुँच जो है वो बन सके। इससे CO2 उत्सर्जन में दो अरब टन से अधिक उत्सर्जन के साथ छह प्रतिशत की रिकॉर्ड वृद्धि जो है वो की गई। तो जैसी सरकार ने सब्सिडी को बढ़ाया, उसके बाद में लोगों ने उपयोग करना, उपभोग करना शुरू किया और इसमें कार्बन एमिशन जो है वो भी ज़्यादा बढ़ गया। भारत के क्या इफेक्ट्स हैं वो हम लोग देख लेते हैं। तो भारत ने सोलर फोटोवोल्टिक एनर्जी या फिर विंड एनर्जी की बात करें, ठीक है, या फिर हम लोग बात करें किसकी, वाटर से जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जा रही है उसकी बात करें, तो इनके माध्यम से 2030 तक 500 गीगावाट अक्षय ऊर्जा के जो लक्ष्य है इसकी घोषणा की है कि 500 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी जो है वो 2030 तक प्रोड्यूस की जाएगी भारत के द्वारा। लेकिन भारत जो है, भारत के अंदर एट प्रेजेंट 197 बिलियन डॉलर की परियोजनाएँ जो हैं वो अभी वर्तमान में चल रही हैं। तो भारत ने अपने राष्ट्रीय सौर उत्पादन कार्यक्रम का विस्तार जो है वो किया है और बैटरी निर्माण संयंत्र की संयंत्रों की स्थापना के लिए घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय कंपनी को क्या किया है, प्रोत्साहन किया है। क्योंकि रिन्यूएबल एनर्जी जो भी एनर्जी क्रिएट हो रही है उसको स्टोर करने की जरूरत है और बैटरी इसके लिए होनी चाहिए, तो बैटरी के मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स लगाने की जरूरत है और इसके लिए डोमेस्टिक, नेशनल और इंटरनेशनल जितनी भी कंपनीज हैं इनको इनवाइट किया गया है। ठीक है, इसके साथ में और क्या है भारत के एफर्ट। 2021 में भारत ने अपनी नेट मीटरिंग योजना के तहत सौर फोटो फोटोवोल्टिक यानी कि सोलर फोटोवोल्टिक प्रतिष्ठान जो है उनको स्थापित किया है और इसको आगे और बढ़ा दिया है, सीमा भी इसकी बढ़ा दी गई है। इसके बाद देश में रूफ टॉप पीवी बाजार रिकॉर्ड जो है पहुँच गया है। घर पर आप लोग देखते हैं घरों के ऊपर रूफ टॉप जो है वो लगे हुए हैं, सोलर पैनल्स बहुत बड़ी मात्रा में, भारी मात्रा में अब जो है सरकार के द्वारा सब्सिडी दे, देने के बाद लग चुके हैं। ठीक है, तो और भी सरकार के कई कार्यक्रम हैं जिनके अंदर performance link initiative PLI scheme है, ग्रीन ओपन एक्सेस रूल्स हैं, बहुत सारी जो है वो इंडिया के द्वारा रूल्स जो है वो निकाले गए हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं आर ई एन ट्वेंटी वन की। तो रिन्यूएबल एनर्जी ट्वेंटी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन ये इसकी फुल फॉर्म है। Is the only global renewable energy community of actors from science, governments, NGOs and industry that keep track of global development in renewable sector. तो इसकी स्थापना बेसिकली 2004 के अंदर जो है वो आर ई एन की की गई थी और इसका लक्ष्य क्या है? इसका लक्ष्य है कि जितने भी enable decision makers to make the shift to renewable energy happen now. तो जितने भी अक्षय ऊर्जा की ओर बढ़ सके जैसे भी कार्बन का यूज कर रहे हैं CO2 से जितना ज्यादा हो सके रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ मूव कर सके, ये क्या है, इसका लक्ष्य है। तो ये जो है ये काफी इंपॉर्टेंट है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है कि इसकी स्थापना जो है वो कब की गई थी। इसकी स्थापना 2004 में बॉन जो सम्मेलन हुआ था 2004 का, उसके तहत जो है वो की गई थी। चलिए, ये जो है रिन्यूएबल एनर्जी, ये आप लोगों को काफी हद तक समझ में भी आया होगा। और एक क्वेश्चन यहाँ से ये बन सकता है कि रिसेंटली फ्लोटिंग जो सोलर पावर प्लांट है इसकी स्थापना कहाँ पर की गई है। आगे देखिए, what is the inter state council. राज्यों के बीच में सामंजस्य को या फिर राज्य और केंद्र के बीच में सामंजस्य को बढ़ाए बनाए रखने के लिए रिसेंटली इंटर स्टेट काउंसिल की मीटिंग जो है वो आयोजित की गई है। लेकिन क्या ये लगातार होती है, क्या इसमें कमियां हैं, कौन-कौन इसमें शामिल होता है और इसके अध्यक्ष कौन हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण है, ये हम लोग जानेंगे। क्या कॉन्टेक्स्ट है, इसके सजेशंस क्या-क्या हैं, reconstitution of ISC, issues with ISC, standing committee of ISC. तो ये जो है वो हम लोग इस लेक्चर में देखने वाले हैं। ठीक है, रिसेंटली क्या हुआ है, आप लोग को श्रीलंका क्राइसिस तो पता ही होगा। श्रीलंका का जब क्राइसिस हुआ तो बहुत सारे लोग जो थे वो माइग्रेट करके तमिलनाडु की ओर बढ़ने लगे। इससे वहां के जो मुख्यमंत्री हैं एम स्टालिन, वो काफी चिंता उनको होने लगी कि यार यदि माइग्रेंट जो है वो यहाँ पे आएंगे तो हम लोग उनकी व्यवस्था मैनेजमेंट कैसे करेंगे। इसी बात पर प्रधानमंत्री को पत्र जो है वो लिखा गया और उसमें ये कहा गया कि कॉर्पोरेटिव फेडरलिज्म की को मौजूद, मजबूत करने के लिए हम लोगों को इंटर स्टेट काउंसिल की बैठक जो है वो कम से कम एक साल के अंदर तीन बार होनी ही होनी चाहिए, ताकि स्टेट जो है वो अपनी प्रॉब्लम सेंटर को बता सकें और सेंटर जो है उन्हें दूर भी कर सके, क्योंकि हो सकता है कि एक स्टेट की प्रॉब्लम दूसरी स्टेट की भी हो सकती है। ठीक है, क्या सजेशंस हैं वो हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले कि इनकी बैठक जो है वो नियमित रूप से होनी चाहिए। दूसरी बात कि जो भी राष्ट्रीय महत्व के जितने भी पॉइंट हैं, ठीक है, नेशनल इंपॉर्टेंस के जितने भी पॉइंट्स हैं उनको जो है वो एक साथ बैठकर डिस्कस करना चाहिए। तीसरी बात है कि केंद्र और राज्य के बीच में बहुत अच्छा कम्युनिकेशन बनाए रखने के लिए जो है वो इसकी मीटिंग टाइम टू टाइम हो जानी चाहिए, मतलब एक साल के अंदर तीन बार होनी होनी चाहिए। इसके बाद सरकारी आयोग की हम लोग बात करें तो सरकारी आयोग ने 1989 के अंदर जो है वो अपनी रिकमेंडेशन दी थी। बेसिकली गठित कब हुआ, 1988 के अंदर गठित हुआ। 88 के अंदर जो है सुझाव दिए, ठीक है, रिपोर्ट सबमिट कराई 89 के अंदर। तो एक स्थायी निकाय के रूप में जो है वो आईएससी गठित होना चाहिए, परमानेंट जो है वो कमीशन होना चाहिए। इसके बाद में 1990 में यह एक राष्ट्रपति के आदेश के माध्यम से इसका गठन किया गया था। तो आईएससी जो है इसका गठन 1990 के अंदर राष्ट्रपति के आदेश के तहत इसका गठन किया गया, लेकिन सरकारी आयोग ने इसकी सिफारिश की थी। आईएससी के प्रभावी ये जो कामकाज है, इसमें न्यायिक हस्तक्षेप जो है वो कम होना चाहिए, ठीक है, यानी कि कम होगा। जब बार बार बैठकें होंगी तो इसमें न्यायिक हस्तक्षेप कम होगी, क्योंकि डिस्प्यूट जो है वो बार बार बैठकों से कम हो जाएँगे। जब डिस्प्यूट कम होंगे तो जुडिशरी के पास में मामला जाएगा ही नहीं। तो इससे जो न्यायिक हस्तक्षेप है, जुडिशियल इंटरवेंशन है, वो काफी हद तक कम हो जाएगा, ठीक है। चलिए, रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ आईएससी, वापस इसको कैसे गठित कर सकते हैं? तो पिछले महीने अंतरराज्यीय परिषद का पुनर्गठन किया गया था, ठीक है। इसमें क्या कहा गया कि इसमें स्थायी आमंत्रित सदस्य के रूप में 10 केंद्रीय मंत्री होंगे। बेसिकली पहले क्या थे, 5 केंद्रीय मंत्री थे, अब जो है वो 10 केंद्रीय मंत्री जो है वो इसमें रिकमेंड किए गए हैं। इसके अलावा ये जो नई आईएससी बनाई गई है, इसमें अध्यक्ष जो है वो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह होंगे, ये तो ऑलरेडी पहले भी था। इसके अलावा जो 10 राज्य इसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे उसमें केंद्रीय वित्त मंत्री, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, गुजरात के मुख्यमंत्री जो है वो इसमें शामिल होने ही होने चाहिए। ये इसमें रिकमेंडेशन जो है वो की गई है। इसकी बैठकें जो है वो अनियमित होती हैं आईएससी की। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट ये जो है वो एक ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया के अंदर, जो कि राज्य के बीच में जितने भी डिस्प्यूट्स हैं उनको रोकता है, कम करता है, ठीक है। तो पिछले छह वर्षों में केवल एक बार जो है इसकी बैठक हुई है, पिछले छह सालों के अंदर केवल एक बार बैठक हुई है। जुलाई 2016 के बाद से कोई बैठक नहीं हुई। जुलाई 2016 के बाद से इनकी कोई बैठकें नहीं हुई, जबकि इससे पहले बहुत बैठकें जो थी वो, वो की जाती थी। जैसे 1990 में अपने गठन के बाद से अंतर्राज्यीय परिषद की केवल 11 बैठकें जो है वो आयोजित हुई हैं। हालाँकि इससे प्रक्रिया नियमों में कहा गया है कि परिषद की प्रतिवर्ष कम से कम तीन बैठकें जो है वो होनी चाहिए। तो तीन बैठकें एक साल के अंदर होनी चाहिए। यहाँ पर तो जुलाई 2016 के बाद में कोई बैठक ही नहीं हुई है। इसके बाद में जो भी सिफारिशें आईएससी के द्वारा की गई हैं वो नेचर में कैसी होती हैं, वो होती हैं गैर बाध्यकारी, यानी कि नॉन बाइंडिंग वो होती हैं, ठीक है। और इसलिए कभी-कभी सरकार और राज्य जो है उसकी अनदेखी कर देती हैं, इसलिए बाध्यकारी जो है वो इनको बनाया जाना चाहिए, यानी कि बाइंडिंग जो है वो बनाया जाना चाहिए। अभी नॉन बाइंडिंग है, बाइंडिंग के अंदर इनको कन्वर्ट करना चाहिए, ठीक है। अब क्या क्या है, सबसे पहली बात कि एक तो बैठकें जो है वो नियमित नहीं होती हैं आईएससी की। उसके बाद में इसके अंदर जो विशेषज्ञता है, है ना, स्पेशलिटी जो है उसकी कमी है, इसमें एक्सपर्ट जो है उनकी कमी है, मैनेजमेंट एक्सपर्ट जो है उनकी कमी है, टेक्निकल एक्सपर्ट जो है वो उनकी कमी है, क्योंकि सभी के सभी नेता जो है वो इसमें शामिल हो गए हैं, तो इसमें जितने भी एक्सपर्ट्स हैं वो इसमें शामिल हैं ही नहीं। इसके साथ में कोई भी एनजीओ वगैरह इनके साथ में कोई जुड़ाव नहीं है, क्योंकि एनजीओ के पास में सारी रिपोर्ट्स होती हैं, चाहे वो महिलाओं की बात करें चाहे बच्चों की बात करें, एक स्टेट से दूसरे स्टेट्स की डिस्प्यूट की बात करें, बहुत सारी रिपोर्ट्स उनके पास में होती है।
दूसरी, तीसरी बात कि ये नॉन परमानेंट बॉडी है, कभी भी जो है इसको खत्म किया जा सकता है, बैठ के हो तो हो, नहीं हो तो नहीं हो। जैसे जुलाई 2016 के बाद में केवल एक बार बैठक हुई है। तो इस तरीके से जो है इश्यू इसके साथ में है आईएसी के साथ में। ठीक है, अब इसमें कौन कौन शामिल होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसके में देखिए आप लोग, स्थायी समिति का गठन जो है वो किया गया अंतरराज्यीय परिषद में, ठीक है, और 1996 में जो है इसकी स्थापना की गई। सदस्य कौन कौन होते हैं, सबसे पहले आप लोग ध्यान रखिए, केंद्रीय गृह मंत्री, ठीक है, पाँच कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं और नौ मुख्यमंत्री जो है वो इसमें शामिल होते हैं। इसको रिकमेंड करके कहा गया है कि अध्यक्ष तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, दस जो है यहाँ पर कैबिनेट मंत्री रखे जाएँ और दस ही क्या रखे जाए, यहाँ पर मुख्यमंत्री रखे जाएँ। रिसेंटली ये रिकमेंडेशन जो है वो दी गई है एम के स्टालिन के द्वारा प्रधानमंत्री जी को पत्र लिखकर, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा। सेक्रेटेरिएट की यदि हम लोग बात करें तो अंतर्राज्यीय परिषद को एक सचिवालय द्वारा सहायता प्रदान की जाती है, जिसे अंतर्राज्यीय परिषद सचिवालय भी कहा जाता है। वर्ष 2011 से यह क्षेत्रीय परिषदों के सचिवालय के रूप में भी कार्य कर रहा है, ठीक है। तो एज ए सेक्रेटेरिएट जो है इसके रूप में भी ये कार्य बहुत अच्छे से कर रहा है। चलिए, जिस डब्ल्यूटीओ की हम लोग पहले बात कर रहे थे कि इंडिया के द्वारा जो रिकमेंडेशन दी जा रही है, उन्हीं रिकमेंडेशन को डब्ल्यूटीओ के द्वारा मान लिया गया, लेकिन कौन-कौन सी रिकमेंडेशन मानी गई हैं वो हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। तो चलिए major outcomes achieved at WTO वो हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट डील जो है वो कौन-कौन सी हुई हैं, इसके बाद में ओवर फिशरिंग, जैसे हम लोग पहले मछुआरों की बात कर रहे थे, ओवर फिशरिंग की हम लोग बात करेंगे, ओवर फिशरिंग क्या होती है, इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसमिशन की हम लोग बात करेंगे और डब्ल्यूटीओ मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस जो है इसकी हम लोग बात करने वाले हैं। तो डब्ल्यूटीओ के अंदर जो पहले कमियाँ थी उन्हीं कमियों को भारत ने रिकमेंड किया और यहाँ पर कुछ हद तक दूर करने का प्रयास भी किया गया। पहली बात कि, कि मत्स्य पालन के लिए गैर विशिष्ट ईंधन सब्सिडी पर भारत की मांग को स्वीकार नहीं किया गया था, पहले की बात है। लेकिन अब जो है उसमें कहा गया कि जितने भी फिशरमैन्स हैं उनकी मांगे जो है वो मानी जाएँगी, उनको 200 नॉटिकल मील तक शिकार करने का अधिकार होगा, मछली का जो है वो वहाँ पर क्या कर सकते हैं, वहाँ पर वो उन मछलियों को पकड़ सकते हैं, ठीक है। कोई सख्त कार्रवाई जो है उन पर नहीं होगी। एक स्पेशल जोन जो है वो बनाया जाएगा जिसको EEZ जो है वो नाम दिया गया है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, ठीक है। तो बहुत सारे रिकमेंडेशन जो है वो इंडिया के द्वारा दी गई थी जिसको डब्ल्यूटीओ ने मान लिया है, ठीक है। चलिए देखते हैं हम लोग इसमें क्या है कि खाद्य सुरक्षा यानी कि फूड सिक्योरिटी सदस्य देश कौन कौन से हैं, WFP World food world food programme जो है, ठीक है, इसके तहत मानवीय उद्देश्य के लिए खरीदे गए खाद्य पदार्थों पर निर्यात प्रतिबंध या प्रतिबंध नहीं लगाएँगे, ठीक है, पहली बात ये। दूसरी बात, हालाँकि घरेलू खाद्य सुरक्षा के लिए स्वीकार्य सार्वजनिक स्टॉक होल्डिंग सीमा कृषि को घरेलू समर्थन, कपास बाज़ार तक पहुँच जैसे मुद्दों पर वार्ताकार समझौते तक नहीं पहुँच सके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आप लोग को इजी आपको समझने की ज़रूरत है कि जो भारत ने पहले रिकमेंड किया था उन सारी मांगों को माना गया कि हम जो है सब्सिडी को थोड़ा एक्सटेंड करेंगे। चाहे हम लोग बात करें कि ई कॉमर्स की बात करें तो ई कॉमर्स में जितनी भी विदेशी कंपनियाँ थी उनको जो है वो as according to Indian domestic market उसको रेगुलेट किया जाएगा ताकि इंडियन ई कॉमर्स जो है मार्केट है वो अच्छे से डेवलप कर सके, अच्छे से ग्रो कर सके। उन मांगों को जो है वो मांगा जाएगा, माना जाएगा ताकि भारत को रेवेन्यू की जो है वो हानि ना हो, ठीक है। चलिए फिर और क्या सुधार किया गया है, इसमें हम लोग देख सकते हैं कि विवाद निपटान निकाय, ठीक है, डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी जो है इसको क्या किया जाएगा, वापस से इसको रिवाइव किया जाएगा ताकि एक देश दूसरे देश के बीच में व्यापारिक कोई भी डिस्प्यूट है उसको रिजॉल्व किया सके। इसके बाद में आईपी की हम लोग बात कर रहे थे, कोविड के जो टीके हैं, वैक्सीन हैं, उनकी आईपी की बात कर रहे थे, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की बात कर रहे थे। उसमें भारत की ये मांग थी कि उसको क्या किया जाए, एक्सटेंड किया जाए, दूसरे विकासशील देश जो है डेवलपिंग नेशंस उनको उपलब्ध करवाया जाए, ठीक है। और अब जो है क्या कर दिया गया है, उन टीकों के, उन वैक्सीन के प्रोडक्शन की अनुमति जो है वो दे दी गई है। तो पहले तो भारत ने रिकमेंड किया था, भारत ने सुझाव दिया था, अब उसको क्या कर लिया गया है, मान लिया गया है, ठीक है। तो ट्रिप्स की आप लोग बात करें तो trade related intellectual property right जो है इसके लिए नियम 1986 94 उरुग्वे के दौरान जो है, उरुग्वे जो वार्ता हुई थी उसके दौरान ये डिसाइड किए गए थे। और पेटेंट जो है यानी कि बौद्धिक जो अधिकार होते हैं उन पर क्या किया जाता है, पेटेंट इसी पेटेंट नियम 1986 के तहत जो है वो किया जाता है ट्रिप्स के द्वारा, ठीक है। चलिए ओवर फिशरिंग क्या होता है? ओवर फिशरिंग का अर्थ होता है, ओवर फिशिंग का अर्थ होता है कि मछलियों का तेजी से दोहन करना जितना कि वे खुद को फिर से भर सकते हैं। वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन एफएओ के अनुसार यह चौंतीस प्रतिशत है। मतलब यहाँ पर देखिए कि चौंतीस प्रतिशत लिमिट होती है। मान लीजिए एक तालाब के अंदर सौ मछलियाँ हैं तो उसमें चौंतीस आप पकड़ सकते हैं। यदि चौंतीस पकड़ेंगे तो एनवायरमेंटल कोई भी इफेक्ट नहीं होगा, उनकी वापस से खाना पूर्ति जो है हो जाएगी। लेकिन यदि चौंतीस ज्यादा आपने पकड़ना शुरू कर दिया तो फिर क्या हो जाएगा, उसमें ओवर फिशरिंग जो है उसको कहा जाएगा, ठीक है। तो चौंतीस प्रतिशत जो है वो एफएओ के द्वारा यहाँ पे डिसाइड किया गया है कि उससे ज्यादा यदि होता है तो फिर वो ओवर फिशरिंग के अंदर काउंट होना शुरू हो जाएगा।
इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसमिशन को हम लोग देखें, जैसे पेटेंट के लिए हम लोग बात करते हैं तो उसमें जितने भी म्यूज़िक हैं ई बुक्स हैं, फिल्म्स हैं, सॉफ्टवेयर हैं, वीडियो गेम जो हैं, वो आदि इसके अंदर शामिल होते हैं। तो वे अन्य सीमा पार ई कॉमर्स से भिन्न हैं क्योंकि उन्हें ऑनलाइन ऑर्डर किया जाता है, लेकिन भौतिक रूप से वितरित नहीं किया जाता। ठीक है, यानी कि फिजिकली कुछ भी उसमें दिखता नहीं है। जैसे मान लीजिए ई बुक है, अब ई बुक के अंदर आपके हाथ में कोई बुक जो है वो फिजिकली नहीं आई है, केवल आप लोग उसको ऑनलाइन जो है वो देख सकते हैं, उसको पढ़ सकते हैं। तो ये क्या है, इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसमिशन है। तो इसके लिए भी जो है वो प्रावधान किया जाना चाहिए, इसको भी जो है वो डब्ल्यूटीओ के अंदर रिकमेंड किया गया है, इसके लिए नए नियम जो है वो बनाए जाने चाहिए। ठीक है, सारा मामला जो है वो हम लोगों ने समझ लिया है। तो आप लोग इसको बहुत अच्छे से एनालिसिस करना डब्ल्यूटीओ वाले को, इसके भारत के साथ में क्या इश्यूज हैं, सब्सिडीज को लेकर क्या इश्यूज हैं, वो आपको बहुत अच्छे से क्लियर होने चाहिए। ठीक है, तो हर दो साल में एक बार जो है वो इसकी बैठक होती है। किसी भी बहुपक्षीय व्यापार समझौते के तहत सभी मामलों पर जो है वो निर्णय ये ले सकता है, डब्ल्यूटीओ की यहाँ पर बात की जा रही है। ठीक है, चलिए सिंगल यूज प्लास्टिक, आप लोगों ने किसी भी प्रोडक्ट का प्लास्टिक प्रोडक्ट जो है उसको यूज किया है और यूज करके एक बार में फेंक दिया है, क्या उसके एनवायरमेंटल हजार्डियस जो इफेक्ट हैं वो हो सकते हैं? तो सिंगल यूज प्लास्टिक हम लोग किसको कहेंगे, इस लेक्चर में हम लोग जानेंगे। क्या भारत ने सिंगल यूज प्लास्टिक को जो है वो बैन कर दिया है? तो एक जुलाई से भारत में सिंगल यूज प्लास्टिक जो है वो बैन किया गया है, लेकिन फिर भी भारत में जो सिंगल यूज प्लास्टिक होता है वो भारत, भारत के अंदर, भारत जो है उसमें 99 यानी कि 100 देशों की बात करें तो लगभग 100 देशों में लास्ट पर है, निन्यानवे स्थान पर है, 99। सिंगापुर में जो है वो सबसे ज्यादा सिंगल यूज प्लास्टिक जो है वो यूज होती है। तो बेसिकली सिंगल यूज प्लास्टिक जो है वो क्या होती है वो हम लोग इस लेक्चर में जानने वाले हैं। क्या कॉन्टेक्स्ट है, नोटिफिकेशन जो है वो सरकार के द्वारा जारी किया गया है वो क्या कहता है, सिंगल यूज प्लास्टिक क्या होती है, क्या स्टेटस है, सिंगल यूज प्लास्टिक जो है इसके लेकर क्या कंसर्न्स हैं, ठीक है, कौन कौन से आइटम जो है वो बैन किए गए हैं, ठीक है, और यही आइटम क्यों बैन किए गए हैं वो भी हम लोग देखेंगे। How will the ban be enforce, कैसे ये जो है वो एनफोर्स के अंदर आएगा, और कौन कौन सी कंट्री जो है वो सिंगल यूज प्लास्टिक के साथ में डीलिंग कर रही हैं। ठीक है, तो एक जुलाई से सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसने नोटिफिकेशन जारी किया और ये कहा कि सिंगल यूज प्लास्टिक जो है उस पर बैन किया जाए। अब एक जुलाई से जो है इसको क्या कर दिया गया है, प्रतिबंधित किया गया है। नोटिफिकेशन क्या कहता है, नोटिफिकेशन ये कहता है कि पॉलीस्टाइनिन और पॉलीस्टाइनिन जो एक्सटेंडेड है इसके अंदर क्या किया जाए, इसके अंदर क्या क्या शामिल होते हैं, जैसे इंपोर्ट, प्लास्टिक का इंपोर्ट है, एक्सपोर्ट है, मैन्युफैक्चरिंग है, स्टॉकिंग है, इसके साथ में सेल्स है, इसका यूज है, तो इनको एक जुलाई से क्या कर दिया गया है, प्रतिबंधित कर दिया गया है।
सिंगल यूज प्लास्टिक क्या होती है? एक बार आपने यूज किया, जैसे चम्मच है, प्लास्टिक की चम्मच है, उसे एक बार खाएँगे और फेंक देंगे। स्ट्रो है, एक बार खाएँगे फेंक देंगे। तो ऐसी प्लास्टिक के प्रोडक्ट्स जिसको आप लोग एक बार यूज करते हैं, उसके बाद यूज नहीं करते हैं, फेंक देते हैं, वो सिंगल यूज प्लास्टिक के अंदर आती है। जैसे कुछ वस्तुएँ हो गए, बॉटल्स हो गए, पॉलिथीन बैग हो गए, फेस मास्क हो गए, कॉफी कप, ठीक है, यहाँ तक कि बलून्स जो आप लोग पार्टी वगैरह में यूज करते हैं वो भी जो है वो किसमें आते हैं, सिंगल यूज प्लास्टिक रबर के अंदर ही जो है वो उसको काउंट किया जाता है। अब देखिए, सिंगल यूज प्लास्टिक को बनाने के लिए 98% जो है फोसिल फ्यूल का यूज होता है। तो फोसिल फ्यूल जहाँ पर यूज आना चाहिए वहाँ पर यूज होना नहीं, होता नहीं है, और पूरे फोसिल फ्यूल का वन थर्ड मैन्युफैक्चरिंग के अंदर वेस्ट होता है, किस पर, सिंगल यूज प्लास्टिक के अंदर। लेकिन जो 100 देश है उसमें भारत जो है वो नाइन्टी फोर्थ रैंक पर है, चौरानवे रैंक पर है। पहले मैंने 99 बताई थी, उसको 94 करिएगा। तो भारत जो है सिंगल यूज प्लास्टिक के यूज में नाइन्टी फोर्थ रैंक पर है, जबकि हम लोग देखें इसमें सिंगापुर, ऑस्ट्रेलिया, ओमान जो है ये फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पोजीशन पर है। इंडिया का डोमेस्टिक प्रोडक्शन जो है सिंगल यूज प्लास्टिक का वो 8 मिलियन मैट्रिक टन्स है एनुअली एक, एक साल के अंदर, और इंपोर्ट कितना करता है, 2.9 मिलियन मैट्रिक टन जो है इतना इंपोर्ट करता है। तो टोटल ये कितना हो गया, 10.9 मिलियन मैट्रिक टन जो है वो अवेलेबल रहता है इंडिया के अंदर single use plastic. India per capital generation जो है वो 4 केजी है, प्रति व्यक्ति जो है 4 केजी सिंगल यूज प्लास्टिक जो है वो यूज होता है एक जो है एक व्यक्ति की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं, ठीक है, ये काफी इंपोर्टेंट है। तो भारत का प्रति व्यक्ति उत्पादन 4 किलो है। सिंगल यूज प्लास्टिक का सबसे बड़ा हिस्सा पैकेजिंग के अंदर जाता है। आप लोग जैसे टूथपेस्ट है, शेविंग क्रीम्स है, इनका जब यूज करते हैं, फूड पैकिंग के अंदर यूज कर रहे हैं, तो पैकिंग के अंदर जो है वो सिंगल यूज प्लास्टिक ज्यादा काम में लिया जाता है। क्या कंसर्न है, जैसे आप लोग ग्लास, कप, प्लेट, छड़े होती हैं, है ना, आइसक्रीम खाने की जो छड़े होती हैं, छड़े मतलब उनकी जो स्पून्स होती हैं, इसके साथ में चाकू है, ट्रे है, बहुत सारे ऐसे हैं जिनको सिंगल यूज प्लास्टिक के अंदर काउंट किया जाता है। जैसे पीवीसी बैनर है, 100 माइक्रोन से कम, 100 माइक्रोन से कम वाले पीवीसी बैनर हैं, है ना, इनको क्या किया जाता है, सिंगल यूज प्लास्टिक के अंदर काउंट किया जाता है। तो सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड जो है वो क्या करती है, ये सब कुछ डिफाइन करती है, डिक्लेयर करती है कि सिंगल यूज प्लास्टिक के अंदर क्या-क्या शामिल होता है, ठीक है। ईयरबड्स, कान में कचरा निकाला फेंक दिया, लेकिन बाद में क्या काम है उसका, कोई काम नहीं है, वो भी सिंगल यूज प्लास्टिक के अंदर काउंट हो जाएगी, ठीक है। पॉलिथीन बैग, अब पॉलिथीन बैग जो है जिसकी थिकनेस 75 माइक्रोन से कम है उसको वो वापस से यूज नहीं कर सकते, क्योंकि आपको पता है कि 75 माइक्रोन से कम यदि होगी तो रीयूज नहीं होगी, वो चिपक जाती है आपस में, फट जाती है, उसके बाद में हम लोग उसको फेंक देते हैं।
तो फटने के बाद फेंक देंगे तो कोई काम में नहीं आएगी, वो भी सिंगल यूज़ प्लास्टिक में एज ए एनवायरमेंट के लिए बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करेगी, ठीक है। पहले ये 50 माइक्रोन था, अब इसको बढ़ाकर 75 माइक्रोन कर दिया है कि यदि 75 माइक्रोन से ऊपर की कोई पॉलिथीन यूज़ करते हैं वो तो ठीक है, लेकिन इससे कम अब नहीं होनी चाहिए। तो दिसंबर 2022 से 120 माइक्रोन से कम की पॉलिथीन पर बैग जो है उस पर प्रतिबंध लगाया जाएगा। इसको आगे और बढ़ाया जा रहा है 120 माइक्रोन तक, ठीक है। फिर देखिए मिनिस्ट्री के अनुसार हम लोग क्या देखते हैं कि प्रतिबंध के लिए सिंगल यूज़ प्लास्टिक वस्तुओं से के पहले सेट का विकल्प संग्रह की कठिनाई और इसके पुनर्चक्रण पर आधारित था। मतलब इसको एक तो स्टोर करना, ऊपर से इसको रिसाइकल करना, ये बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होता है, ठीक है। अब इसको कैसे इंप्लीमेंट जो है वो किया जाएगा, तो सीपीसीबी जो है सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, इसके लिए जिम्मेदार है कि वो इस पर कंट्रोल करे और टाइम टू टाइम जो है वो सेंटर को क्या करे, रिपोर्ट करे, क्योंकि इसमें इसको निर्माण करने में पेट्रोकेमिकल जो है वो यूज होता है, कच्चे माल की खपत जो है वो ज्यादा होती है, फोसिल फ्यूल जो है वो भी इसमें ज्यादा होती है, तो ज्यादा ज्यादा जो है वो इस पर रोक लगाई जाए। इसके बाद में सीपीसी जो है वो एनुअल एक रिपोर्ट तैयार करके सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में भी इसके लिए भिजवाएगा। कौन कौन से आइटम्स होते हैं वो हम लोगों ने देखे, यानी कि जो बायोडिग्रेडेबल नहीं है उनको सिंगल यूज प्लास्टिक के अंदर जो है वो काउंट किया जाएगा। अगर मान लीजिए सिंगल यूज प्लास्टिक यूज भी करनी है तो उसके लिए जो है वो लाइसेंस लेने की जरूरत है, लेकिन यदि मान लीजिए कि कोई फिर भी इसको बेच रहा है, इसको बना रहा है, तो उस पर एक लाख रुपए का जुर्माना जो है वो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के तहत जो है उस पर कार्रवाई की जाएगी। तो पांच साल की सजा या फिर एक साल का जुर्माना जो है वो उस पर लगाया जाएगा। बहुत सारी कंट्रीज ऐसी हैं जो कि सिंगल यूज प्लास्टिक जो है उसके साथ में डील कर रही हैं, तो 124 कंट्रीज जो है भारत के साथ में वो सिंगल यूज प्लास्टिक का यूज कर रही हैं, ठीक है। तो प्लास्टिक प्रदूषण को खत्म करने के लिए उत्पादन से लेकर निपटान तक अड़सठ देशों में अलग-अलग डिग्री के प्रवर्तन के साथ में प्लास्टिक बैग पर जो है वो प्रतिबंध है। तो भारत ही नहीं 124 कंट्री जो है उन्होंने क्या किया है, सिंगल यूज प्लास्टिक को क्या किया है, डील किया है, उन पर रोक लगाई है। जैसे अब दिसंबर 2022 के बाद में 120 माइक्रोन से कम की जो प्लास्टिक है उसकी थिकनेस जो है उस पर भी क्या कर दिया जाएगा, बैन कर दिया जाएगा। बांग्लादेश जो था वो पहला देश बना था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Bangladesh became the first country to ban thin plastic bag in 2022। तो 2002 के अंदर ही बांग्लादेश ने बैन कर दिया था। चाइना की यदि हम लोग बात करें तो 2020 में जो था वो चाइना ने ये प्रतिबंध लागू किया। और यूरोपियन यूनियन की बात करें तो यूरोपियन यूनियन जो है उसने भी सिंगल यूज़ प्लास्टिक को जो है वो बैन कर दिया है और वहाँ पर कोई दूसरे विकल्प जो है वो भी उपलब्ध है। तो बांग्लादेश ने मिसाल कायम की है है ना? पहला देश बना था जिसने सिंगल यूज़ प्लास्टिक को बैन किया है 2002 के अंदर ही। बहुत बढ़िया, ठीक है। लेक्चर आप लोग कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन हो, क्वेरीज हो मुझे बता सकते हैं। Deepak Indora zero two one, Deepak Indora official Telegram channel पर आप लोग मुझे क्या कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर लेक्चर की आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगा। StudyGlows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेकर आता है और इसके बाद में जून जो आखिरी सप्ताह है, लास्ट वीक है, उसका भी सेशन जो है वो आप लोगों को जल्द ही मिलने वाला है। जस्ट इसके बाद में आप लोगों के लिए अपलोड कर दिया जाएगा। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पीआईबी सेशन के अंदर। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.